My first session with you Deepak ji. All right Deepak ji. Anju ji का भी फर्स्ट सेशन है, बाकी सब लोग भी तो रिप्लाई करो भाई, यहाँ पे किसी को सोना नहीं है। आज का सेशन बहुत सुपर इंटरेस्टिंग और बहुत ही वैल्यूएबल होने वाला है आपकी लाइफ में, बिल्कुल भी टाइम पास नहीं होने वाला, राइट। नेटवर्क इशू है इसलिए वीडियो ऑफ हो रखा है, ओके नो प्रॉब्लम, ठीक है। मैं आ, कुछ क्वेश्चंस जान के ना आप लोगों के बारे में जानना चाहती हूँ कि अगर आप फर्स्ट टाइम ज्वाइन कर रहे हो तो इस सेशन को किस तरीके से ले जाना है, अगर आप पहले से ही मुझे जानते हो तो कैसे ले जाना है, है ना। तो दो तीन क्वेश्चन स्टार्टिंग में कम्युनिकेशन के लिए जरूरी होते हैं। बाकी सब लोगों को आवाज आ रही है, हार्डली दो तीन लोगों को इशू है तो उनके एंड पे इशू होगा, इसका मतलब ये क्लियर है, है ना। मौसमी जी और सुरेश जी और लाल बहादुर जी, आप तीनों को इशू आ रहा है तो आप अपने एंड पे चेक कीजिए। एक ऑडियो का बटन होता है, उस पर क्लिक करना होता है। मैं क्या करूं Mausami ji, I can't do anything क्योंकि सबको मेरी आवाज आ रही है, क्लियर है वॉल्यूम सबको, राइट। एक बार रीज्वाइन कर लीजिए, बस यही बोल सकती हूँ मैं। हाँ तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं without any further delay. Once again आप सभी का दिल से हार्दिक स्वागत है और आज का सेशन हमारा कंप्लीटली मोबाइल numerology पर होने वाला है। I hope आप लोग जानते होंगे, है ना, कि आज हम मोबाइल numerology के ऊपर बात करने वाले हैं। एंड बिफोर that मैं अपने बारे में दो लाइन में बताना चाहूंगी। जो लोग फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं उन्हें पता होना चाहिए कि आज सेशन किसके साथ हुआ है, राइट। तो मेरा नाम SWATE ROHATGE है and I belong to Delhi, properly Delhi से बिलोंग करती हूँ और I am a married woman and एक दस साल का बेटा भी है and I have a very good happy family. So मेरा जो प्रोफेशन है, by profession I am an engineer, एक बीटेक इंजीनियर हूँ मैं। बट बीटेक इंजीनियरिंग मैंने की थी लगभग चौदह पंद्रह साल पहले and since last seven years I am completely into occult field. Occult field means numerology, astrology and healing modalities. तो इस फील्ड में मैं लास्ट सात साल से डे एंड नाइट प्रॉपरली इसी में ही डेडिकेटेड, मेरी लाइफ इसी में ही डेडिकेटेड है। And I do consultations for various big names of of India and all over world. आप लोग ये जो चेहरे देख रहे हैं कहीं ना कहीं मुझसे जुड़े हुए हैं इन्हीं numerology और astrology कंसल्टेशन के माध्यम से, ठीक है। तो ये मेरा बेसिक एक छोटा सा इंट्रोडक्शन है जो आप लोगों को एटलीस्ट पता होना चाहिए कि आपका सेशन आज किसके साथ हो रहा है, राइट। सो आगे बढ़ते हैं हम। आज का सेशन हमारा कंप्लीटली मोबाइल numerology के ऊपर है। तो आप में से कितने लोग जानते हैं मोबाइल numerology का इंपॉर्टेंस? एंड थोड़ा सा सभी लोगों को मेरे साथ रिस्पॉन्स देना पड़ेगा, इंटरेक्शन करना पड़ेगा किसी भी तरीके से, चाहे आप चैट बॉक्स यूज करो, चाहे आप थंब का यूज करो, चाहे आप अपनी गर्दन का यूज करो, कैसे भी करके येस एंड नो के आंसर्स तो सबको देने पड़ेंगे।
अनीता जी को पता है, बाकी अलका जी को थोड़ा सा पता है और बाकी किसी को नहीं पता, कुछ भी नहीं जानते हैं, नहीं पता। हार्डली दस लोगों का रिस्पॉन्स आया होगा। धर्मेश बयानी जी आप तो पूरा पढ़ ही चुके हो तो आपको तो पता ही होगा, राइट? आचार्य प्राचीन, ओके, आप भी हैं, मोस्ट वेलकम। देखिए मुझे बड़ा अच्छा लगता है जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं वो भी फ्री वेबिनार्स में आते हैं तो अच्छा लगता है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा पता है, कहीं सुना है। बहुत बढ़िया, सबके जेन्युइन आंसर्स आ रहे हैं। अभी मोबाइल नंबर शेयर मत कीजिए क्योंकि जब मोबाइल नंबर शेयर करने होंगे मैं आप लोगों को बता दूंगी, राइट? तो देखिए अगर हम किसी भी टॉपिक में एंट्री करते हैं तो हमें उसके अच्छी चीजें पता होनी जरूरी है, है ना। इस चीज की फायदे ही फायदे हैं, कोई भी नुकसान नहीं है, तो यहाँ पे नुकसान की बात हम करेंगे ही नहीं। अब मोबाइल numerology क्या होती है? मोबाइल numerology numerology की एक ऐसी फील्ड है जो आपके मोबाइल नंबर को स्टडी करती है। सिंपल, हम सभी के पास मोबाइल नंबर्स हैं, उन नंबर्स का ह्यूमंस पे क्या प्रभाव है उस साइंस को हम बोलते हैं मोबाइल numerology, सिंपल, ठीक है। अब ये जो साइंस, ये तो विद्या है, नंबर्स की जो विद्या है उसको हम numerology कहते हैं, जो सभी ने कहीं ना कहीं नाम सुना होगा। numerology क्या है? एक ऐसी डिवाइन साइंस है, एक ऐसी दैवीय विद्या है जो हमारी लाइफ को अगर हम समझ ले तो हमारी लाइफ को बहुत सिंपल स्मूथ बना देती है, जिससे हमें सक्सेस आसानी से मिलनी स्टार्ट हो जाती है अगर हम इसको समझ जाए तो। इसीलिए हर इंसान, जितने भी आप सक्सेसफुल लोग देखोगे, कहीं ना कहीं वो numerology को, astrology को अपनी लाइफ में फॉलो करते ही करते हैं, चाहे किसी भी लेवल पे पहुंच जाएं, राइट। तो नंबर्स क्या हैं, जैसे अब नंबर्स एक लैंग्वेज है कम्युनिकेशन का between humans and universe. Universe या फिर आप किसी को ऊपर जिस भी शक्ति को मानते हैं, आ, हमने उसको यूनिवर्स बोल दिया, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ आज बैठे हैं, आप लोग मुझे सुन रहे हैं, हम दोनों एक दूसरे को सुन पाएंगे, कम्युनिकेशन कर पाएंगे जब हमारी एक लैंग्वेज कॉमन होगी। अब जैसे मैं हिंदी बोल रही हूँ, आप लोगों को सबको समझ में आ रहा है, तो ये एक हमारी कॉमन लैंग्वेज है एक दूसरे को समझने की। ऐसे ही यूनिवर्स के मैसेजेस को समझने की जो साइंस है, अगर हमें ह्यूमंस को समझना है, इंसानों को जानना है कि हमसे यूनिवर्स क्या बोल रहा है, ब्रह्मांड हमसे क्या बोलना चाह रहा है, या वो डिवाइन एनर्जी हमसे क्या बोलना चाहती है, वो नंबर्स की फॉर्म में बातें करती है। इसीलिए हमारे आसपास हर एक चीज नंबर्स की फॉर्म में है। आप कहीं पे भी देखो, अपनी आंख घुमा के, आपके आसपास आपको नंबर्स ही नंबर्स मिलेंगे। सबसे बड़ी चीज क्या है, घड़ी देख रहे हो आप, मेरे पीछे घड़ी लग रही है, इस यूनिवर्स को चलाने वाली चीज है काल। काल मतलब समय, समय मतलब टाइम। टाइम किस फॉर्म में है? नंबर्स की फॉर्म में है। जो इस बात का प्रमाण है कि आज हम हैं, कल परसों, जो भी हम चीजें बातें करते हैं वो टाइम बताता है हमें, समय बताएगा। आप लोगों ने सुना होगा, समय बताएगा, है ना। तो सब नंबर्स की फॉर्म में है। तो ये यूनिवर्स की लैंग्वेज है, यूनिवर्स की लैंग्वेज नंबर्स है, और वो अलग अलग जगह आपको मिलेगी। आपकी गाड़ी का नंबर, आपके घर का नंबर, आपके मोबाइल का नंबर, आपके बैंक अकाउंट का नंबर, आपके ऑफिस का नंबर, अलग अलग चीजों में आपको नंबर्स दिखाई देंगे। ये सब चीजें, ये सब नंबर्स आपके साथ जुड़ते हैं और इनका असर होता है, ठीक है। पर आज हम जिस नंबर के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि इन सब नंबर में सबसे ज्यादा इफेक्ट देता है, वो है आपका मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर क्यों है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट? कोई बताना चाहेगा? कोई गेस करना चाहेगा? क्योंकि मैं नहीं चाहती कोई भी इनएक्टिव रहे यहाँ पे। मैं चाहती हूँ हर इंसान अपना माइंड यूज करे पूरी तरीके से। कोई अंदाजा लगाना चाहेगा कि मोबाइल नंबर हमारी लाइफ का इंपॉर्टेंट हिस्सा आजकल बन चुके हैं, क्या रीजन है उसके पीछे? Right Madhavi ji? We use all time, whatever you taught us is thousand percent accurate. Thank you so much Dharmesh ji, thank you so much. Because any work with mobile number, ठीक है, शायद हम <laughs> शायद शायद यूज करते हो या कंफर्म यूज करते हो रोज Neha ji. Let me tell you, let me tell you, पहले क्या होता था, आ, पहले ज्यादातर जो मोबाइल फोन का यूज होता था सिर्फ कम्युनिकेशन के लिए होता था। कोई खुशखबरी दे दी, कोई दुख की खबर दे दी, बस इतना, राइट। आजकल ऐसा नहीं है ना। आजकल शॉपिंग पे भी जाओगे ना, पेटीएम गूगल पे करना है, कैश नहीं है। स्कूल में जाओगे बच्चों के, वहां पे भी मोबाइल नंबर चाहिए। आधार कार्ड के लिए जाओगे, वहां पे भी मोबाइल नंबर चाहिए। कभी मन नहीं लग रहा, फोन से ही मन लगाओगे। यूट्यूब पे वीडियो देखनी है, जूम का सेशन अटेंड करना है, शादी का कार्ड देना है, बर्थडे का कार्ड देना है, किसी को इनवाइट करना है, हॉस्पिटल में भी जाना है तो मोबाइल के बिना आपकी रिपोर्ट नहीं लिखी जाएगी, सबसे पहले मोबाइल नंबर ही पूछेंगे। कहीं रिश्ते की बात करने जाना है, कहीं जॉब के लिए जाना है, कोई बिजनेस डील होनी है, किसी से मीटिंग करनी है इंपॉर्टेंट। कहने का मतलब है अब आपकी लाइफ में कोई भी एक हिस्सा ऐसा नहीं है जहां पे आप अपने मोबाइल नंबर को यूज नहीं कर रहे। एग्री और नॉट? एग्री और नॉट? देखो आज का सेशन आप लोगों ने बहुत वेबिनार्स करे होंगे, फ्री वाले भी करे होंगे, पेड भी करे होंगे, पर ये आज का session free in the sense कि आपने कोई money स्पेंड नहीं किया, बट आप यहाँ पे अपना टाइम स्पेंड कर रहे हो, तो ये फ्री नहीं है। मेरा भी टाइम लगेगा, आपका भी टाइम लगेगा, इसीलिए इसकी कीमत बनाने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वेबिनार होने वाला है।
इसको ऐसे मत समझिएगा कि देखते हैं, ये आपकी लाइफ भी चेंज कर सकता है अगर आपने इसको समझ लिया तो। और डेफिनेटली उन लोगों की लाइफ में चेंज आता ही आता है। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स हैं ऑलरेडी, वो आप लोगों को बताएंगे अगर वो प्रेजेंट होंगे तब तक तो, है ना। Time is the most valuable thing. तो ऐसा नहीं है कि ये फ्री है तो यहाँ पे फालतू बातें की जाएंगी, एब्सोल्युटली नहीं की जाएंगी। आपकी लाइफ में हर एक सेकंड इंपॉर्टेंट बनाने के लिए ये सारी जो चीजें मैं शेयर करूंगी आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलेगा, है ना। तो मोबाइल फोन्स का यूज पहले किसी और पर्पस के लिए होता था, बट आज की लाइफ में मोबाइल फोन्स जो यूज हो रहे हैं आपके लाइफ के हर एक एरिया में जुड़ चुके हैं। आप कहीं पे भी बिना मोबाइल फोन के जा नहीं सकते। लाइफ इस तरीके से आजकल होती जा रही है और ज्यादा डिपेंड होते जा रहे हैं। इवन बच्चों के स्कूल के होमवर्क्स, जो मतलब चीजें पॉसिबल हो सकती हैं, वो भी आजकल मोबाइल पे ही आ चुकी हैं। सब चीजें डिजिटल हो चुकी हैं। छोटे से छोटे वर्ग का आदमी, बड़े से बड़े वर्ग का आदमी मोबाइल फोन यूज करता है। और आजकल एक एक दो दो तीन तीन चार चार मोबाइल फोन होने लगे हैं। लैंडलाइंस का कॉन्सेप्ट ही खत्म होता जा रहा है, राइट। सारी डिपेंडेंसी मोबाइल फोन पे आ चुकी है। इसीलिए हमारा जो यूसेज है मोबाइल फोन का, हम सभी का ऑलमोस्ट जब हम नहीं सोते उस टाइम को हटा दो, सात आठ दस घंटे, उसके अलावा हम पूरे टाइम मोबाइल फोन पे रहते हैं किसी ना किसी कारण से। यूट्यूब चल रहा है, यूट्यूब फोन की वजह से चल रहा है, यूट्यूब वीडियोस। आजकल यूट्यूब से करोड़पति अरबपति बन चुके हैं लोग, इन्फ्लुएंसर्स, सेलिब्रिटीज, बिना उसके पॉसिबल ही नहीं है। Facebook, यूट्यूब, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जितनी भी ऐप्स आ रही हैं, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, हर एक इंसान यूज कर रहा है। आपके बैंक अकाउंट लिंक है, आपके आधार कार्ड लिंक है। तो कहने का मतलब है फोन हमारी लाइफ का एक बहुत ही अहम हिस्सा बन चुका है, जिसके बिना हम नहीं जी सकते आज की लाइफ में, पॉसिबिलिटी ही नहीं है, है ना। तो इसीलिए जो चीज हमारे साथ चौबीस घंटे कनेक्टेड है, अब आपको लगेगा कि मोबाइल फोन, अब ये सोचो मैं मोबाइल फोन बोलूं या मोबाइल नंबर बोलूं, क्या बिना मोबाइल नंबर के मोबाइल फोन चला सकते हो आप लोग? अगर आपके पास मोबाइल फोन इंस्ट्रूमेंट हो, चाहे दो लाख रुपए का हो, पांच लाख का भी हो, उसमें अगर आपने मोबाइल नंबर नहीं डाला तो क्या वो चलेगा? यूज का है वो आपके लिए? नहीं है ना, यूजलेस है। तो मोबाइल फोन का कोई रोल नहीं है। सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर जो मोबाइल नंबर है वो उसकी जान है फोन की, उसको चलाने वाली एक आत्मा है, तो उसका रोल है। तो जब वो चीज हमारे साथ चौबीस घंटे जुड़ी हुई है तो उसका असर हमारे ऊपर होगा या नहीं होगा? आपको क्या लगता है? जो चीजें आपके साथ चौबीस घंटे कनेक्टेड रहती हैं उनका असर आपके ऊपर पड़ता है ना? ऐसे ही ये मोबाइल फोन फैमिली मेंबर से ज्यादा हो गए हैं आजकल। लोग फोन के चक्कर में घर वालों से लड़ लेते हैं, है ना? एम आई राइट? मौसमी जी आवाज आ गई मेरी? <laughs> Thank you.
इसी कारण से ये एक हमारी लाइफ का इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन चुका है। जिस इंसान के पास भी मोबाइल फोन, मोबाइल नंबर है, उसको ये समझना चाहिए और इसी साइंस के माध्यम से आप अपनी लाइफ को बना भी सकते हो, बिगाड़ भी सकते हो। एक हजार परसेंट, एक हजार परसेंट मोबाइल नंबर से ही पता लग जाती है हमारी लाइफ की प्रॉब्लम्स और मोबाइल नंबर से ही सॉल्व भी हो जाती हैं। मतलब आपका मोबाइल नंबर में जो नंबर डिजिट्स आ रहे हैं ना, वो नंबर प्रॉब्लम्स भी बता देते हैं और जब हम वो जान जाते हैं तो उसके बाद हम उसका सोल्यूशन भी कर लेते हैं। ठीक है, तो ये था कि मोबाइल numerology होती क्या है, मोबाइल numerology इंपॉर्टेंट क्यों है, उसका हमारी लाइफ पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। यहाँ तक सबको क्लियर? गुड इवनिंग जी, good evening, very good evening. जिन भी लोगों ने अभी ज्वाइन किया है, बहुत बहुत आप लोगों का सबका स्वागत है और thank you so much for taking out your time. ठीक है जी, तो चलिए अब हमें इसका इंपॉर्टेंस पता लग गया, अब हम आगे बढ़ते हैं टेक्निकल चीजों पे। तो जैसे आ, कुछ लोगों को नहीं समझ में आता कि हमारा फोन का यूसेज कहाँ कहाँ पे हो रहा है, तो ये कुछ चीजें मैंने नोट कर रखी थी जो मेरे माइंड में आती हैं। व्हाट्सएप पे मैक्सिमम टाइम निकलता है, यूट्यूब पर, कॉलिंग पर, बैंक, स्कूल्स, नेटफ्लिक्स, मूवीज देखते हैं लोग, है ना। इवन एडमिशन कराने कहीं पे भी जाना है अपना, अपने बच्चों का कहीं पे भी, ऑनलाइन क्लासेस लेनी है, जूम बताया मैंने आपको, है ना, कहीं पेमेंट करनी है, पेमेंट लेनी है, फूड का ऑर्डर करना है, सारी ऐप्स आजकल A to Z, mobile phone के बिना कुछ भी काम नहीं हो सकता। तो मोबाइल नंबर के अंदर जितनी भी डिजिट्स आ रही हैं वो हमें इन्फ्लुएंस करती हैं, हमारी लाइफ के ऊपर प्रभाव डालती हैं। अब मोबाइल numerology से क्या-क्या चीजें हमें पता लग जाती हैं और क्या-क्या हमारी परेशानियां सॉल्व हो जाती हैं। तो health डिजीजेस जितनी भी आपकी लाइफ में होती हैं, किसी की भी इंसान की लाइफ में, है ना, health डिजीज पता लग जाती है, कौन से नंबर कौन सी बीमारियां देते हैं और उसको हमें कैसे सही करना है ये भी पता लग जाता है। फिर अलग-अलग तरीके के relationship issues हैं आजकल लाइफ में लोगों के, <coughs> ठीक है, सास बहू की नहीं बन रही, हस्बैंड वाइफ की नहीं बन रही, या कई बार फेलियर इन लव, बार बार हर चीज में धोखा मिल रहा है, कुछ लोग आपको चीटिंग कर रहे हैं, बॉस के साथ दिक्कत आ रही है, स्टाफ के साथ दिक्कत आ रही है, अलग अलग समस्याएं हैं, तो वो सारे relationship issues में कवर होते हैं। किसी का सेपरेशन हो रहा है, किसी का डिवोर्स हो रहा है, है ना, जॉब बिजनेस में इश्यूज आ रहे हैं, money से फाइनेंस से रिलेटेड बहुत सारे इशू हैं, loans, debts, legal issues, addiction, depression, life में सडन प्रॉब्लम्स आना, मतलब बैठे बैठे अचानक से कोई ना कोई परेशानी आना, आपके सीक्रेट एनिमीज बहुत हैं, किसी की शादी नहीं हो रही, किसी का डिवोर्स नहीं हो रहा, डिवोर्स लेना चाहते हैं डिवोर्स नहीं हो रहा, जेल योग, इवन जेल योग तक फोन नंबर से डिटेक्ट हो जाता है।
ऐसे बहुत सारे लोगों पे केस स्टडी कर रखी है जो जेल गए हुए हैं, उनके नंबर्स में क्या क्या चीजें हमें मिली, ठीक है। तो कहने का मतलब है ये सारी जो चीजें मैंने बताई हैं ये एक ब्रॉड टर्मिनोलॉजी है, ब्रॉड एरिया है, इसके अंदर जितनी भी चीजें आती हैं वो हम मोबाइल नंबर से पता लगा सकते हैं और उसको सॉल्व भी कर सकते हैं। कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं इतने वर्स्ट होते हैं, इतने खराब होते हैं, जब तक वो हमारे साथ रहते हैं हम कितने भी एफर्ट्स लगा लें, कितना भी काम कर लें, कुछ भी कर लें लाइफ में, हमें आगे बढ़ने नहीं देंगे, हमें पर्टिकुलर प्रॉब्लम में फंसा के रखेंगे। और जब हम उसका सोल्यूशन कर लेते हैं एक न्यू लकी मोबाइल नंबर लेके, तो हमारी प्रॉब्लम्स छूमंतर होनी स्टार्ट हो जाती हैं। आचार्य प्राचीन जी एग्री और नॉट? क्या नाम था आपका, राजेंद्र जी, है ना? सही कह रही हूँ? यस और नो? अनम्यूट कीजिए एक बार।
जी मैम। मैम अ, मैं बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जो मैंने बोला।
मैंने अ, कई मोबाइल नंबर अ, की स्टडी की है। तो मैंने आपसे लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, मेरा एक फ्रेंड था, उसके मोबाइल में सिक्स टू थ्री टाइम था और थ्री टू था, तो उसके पंद्रह साल बाद बच्चे हुए हैं।
हाँ, अब इन लोगों को मैं बताऊंगी कि कौन से कॉम्बिनेशन से ये प्रॉब्लम आती है, है ना।
और जी जी। और एक फ्रेंड थे, उनके फादर की डेथ हो गई, फादर से कभी बनी नहीं, तो उससे भी मेरा डिस्कस।
वन एट आता होगा, वन एट ही आएगा।
हाँ तो हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
तो वो बोला बिल्कुल सही कह रहे हो। तो यूं है कि अब बार बार उनके फोन आ रहे हैं कि मुझे बताओ क्या करें क्या करें, तो मैंने कहा बताएंगे रुको आप।
देखो इसमें ना फायदा क्या है, थैंक यू राजेंद्र जी, इसमें बेनिफिट ये है कि हमें किसी की डेट ऑफ बर्थ भी पता नहीं करनी है ना। ये मोबाइल numerology जो वर्क करती है, जिनके पास डेट ऑफ बर्थ है अच्छी बात है, जिनके पास नहीं है और भी अच्छी बात है, <laughs> दोनों केस में इक्वली वर्क करती है। तो ये उनके लिए मैजिक है जिनके पास डेट ऑफ बर्थ नहीं है, क्योंकि जिनके पास डेट ऑफ बर्थ नहीं होती वो लोग अक्सर पूरी लाइफ परेशान रहते हैं कि हमें तो अपनी जन्म तिथि ही नहीं पता या गलत पता है। तो मोबाइल numerology के माध्यम से अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ भी नहीं है तो आप अपनी लाइफ को एक बहुत अच्छे लेवल पे ला सकते हो। बहुत दुनिया ला रही है ऑलरेडी, है ना। तो अभी जो इन्होंने बताए थे दो प्रॉब्लम्स, उसके कॉम्बिनेशंस मैं बताऊंगी, पर उससे पहले कुछ टेक्निकल चीजें आप लोगों को समझनी पड़ेंगी, ठीक है। तो क्या आप सभी रेडी हैं आगे बढ़ने के लिए? मजा आ रहा है? नींद तो नहीं आ रही किसी को? चलिए जी, आ, एकदम स्ट्रेट होके बैठ जाइए प्लीज। जो भी लोग थोड़े स्लीपिंग पोजीशन में हैं, आई रिक्वेस्ट कि सीधे होके बैठ जाइए ताकि सभी लोग एक्टिव रहें, ठीक है। तो यहाँ मैंने बताया मोबाइल numerology का one of the best benefit ये भी है कि डेट ऑफ बर्थ अवेलेबल है तो भी आप मोबाइल नंबर एक अच्छा रख सकते हो, डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो भी आप रख सकते हो, दोनों ही केस में। अब कुछ लोगों के पास एक से ज्यादा फोन नंबर्स भी होते हैं, ठीक है। तो उस केस में मोबाइल numerology कैसे काम करेगी, जो नंबर आप बहुत लंबे समय से यूज कर रहे हो, और जो नंबर आपका सबसे ज्यादा दुनिया में सर्कुलेट हो रखा है उस नंबर का प्रभाव आपके ऊपर लाइफ टाइम पड़ता ही रहेगा। अगर कोई नंबर आपके पास है और उसने उसमें आपने कभी यूज नहीं किया, जैसे लेके छोड़ दिया बस, उसका कोई प्रभाव नहीं आएगा आपके ऊपर। तो जो चीज आप यूज करोगे उसी का तो प्रभाव आएगा ना। अब आपके रिश्तेदार बहुत सारे हैं, बट आप जिन रिश्तेदारों से बात कर रहे हो उन्हीं का ही तो पता लगेगा ना आपको। जिन रिश्तेदारों से आपने आज तक बात ही नहीं करी तो उनको ना उनको आपसे फर्क पड़ेगा ना आपको उन पे का फर्क पड़ेगा। फर्क उनसे ही पड़ेगा जिनसे हमारी रोज की बातचीत है, राइट। ऐसा ही मोबाइल नंबर्स के साथ भी होता है। तो अब हम कुछ टेक्निकल चीजें इसमें सीखते हैं। मोबाइल नंबर में कौन-कौन सी चीजें सीखने लायक हैं। सीखने लायक तो बहुत कुछ है, पर आज का जो हमें टाइम मिला हुआ है उसमें हम क्या-क्या सीख पाएंगे टाइम के हिसाब से, तो उसमें हम दो चीजें सीखेंगे मोबाइल नंबर के थ्रू। एक तो मोबाइल नंबर में हम कॉम्बिनेशन, पेयर या फिर युति, हिंदी में युति बोलते हैं, पेयर या कॉम्बिनेशन इंग्लिश में बोलते हैं, इसके माध्यम से हम predictions करते हैं और सॉल्यूशन करते हैं। दूसरा, जो भी नंबर हमारे फोन में रिपीट हो रहा है बार बार, उसको रिपीटिशन ऑफ नंबर बोलते हैं और उसके माध्यम से हम प्रिडिक्शन भी करते हैं और सॉल्यूशन भी करते हैं। ठीक है। अब जैसे अभी इनसे बात हो रही थी राजेंद्र जी से, इन्होंने बताया कि जिनके बच्चे नहीं हो रहे थे उनके पास फोन में सिक्स टू भी था और टू थ्री भी था। तो ये इन्होंने क्या बताया, पेयर्स बताए सिक्सटी टू और ट्वेंटी थ्री, वो कैसे बनाने हैं वो मैं आपको सिखाऊंगी। ठीक है। तो जी एक मिनट दीजिए आप लोग मुझे। <clears throat> आप लोगों को एक पोल शेयर करा है मैंने, आपको सभी को विजिबल है पोल? अनूप सर दिख रहा है स्क्रीन पे कुछ? अनूप शर्मा जी, तो आप सभी लोग अपने फोन नंबर सेंटर कर दीजिए इसमें। नारायण दास जी, ये क्लास बिगनर्स के लिए ही है, बिगनर्स के लिए ही है पूरा, अ, ऐसे बिगनर्स के लिए। अगर कोई यहाँ पे फिफ्थ क्लास का बच्चा भी आके बैठेगा तो उसको भी पूरा समझ में आ जाएगा। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है फटाफट से जल्दी से अपना मोबाइल नंबर फिल कर दीजिए, क्योंकि मोबाइल नंबर की क्लास है तो मोबाइल नंबर तो होना ही चाहिए हमारे पास। अभी सिर्फ थर्टी सेवन लोगों ने रिस्पॉन्स दिया है, अब फोर्टी लोगों ने रिस्पॉन्स दिया है। काइंडली जल्दी जल्दी कर लीजिए। फोर्टी फाइव लोगों ने कर दिया है, वेरी नाइस। हम लोग यहाँ पे सेवेंटी टू हैं।
हाँ जी, ठीक है, पोल नहीं दिख रहा। Thank you Madhavi ji, thank you so much. Poll नहीं दिख रहा, 54 लोगों को तो दिख भी गया, किसको नहीं दिख रहा? नीता जी को नहीं दिख रहा। भाई थोड़ा जल्दी जल्दी कर दो प्लीज, ताकि हम आगे बढ़े। चलो जितने लोगों ने कर दिया ठीक है, और बस हम एंड करते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच, ठीक है, थैंक यू जी। अब हम, मैं आपको इसमें से जो कुछ नंबर्स मिले हैं मुझे, उनके बेसिस पे मैं आप लोगों को बताती हूँ कि पेयर्स कैसे बनाते हैं। <clears throat> तो ये देखिए सामने, अब हमारे पास दो सिनेरियो हैं। एक तो आप लोगों के पास ऐसे नंबर होंगे जिसमें एक भी जीरो नहीं आ रहा होगा। दूसरा कंडीशन क्या होगी कि आप लोगों के फोन में जीरो आ रहे होंगे, राइट। पहले हम उस नंबर के पेयर बना रहे हैं जिसमें एक भी जीरो नहीं है, without zero, mobile numbers with no zero, एक भी जीरो नहीं है। तो जैसे ही आपको सामने एक नंबर दिख रहा है स्क्रीन पर, है ना, तो इसके आपको पेयर्स बनाने हैं, जोड़े बनाने हैं। तो कैसे बनाएंगे? जोड़े का मतलब क्या है, कोई भी जो भी दो नंबर आसपास बैठे हुए हैं उसको आपको लिख लेना है। जैसे इस नंबर में 99 एक साथ बैठा हुआ है तो आपने 99 लिख लिया। फिर आगे बढ़े एक नंबर तो 97 एक साथ बैठा हुआ है तो 97 लिख लिया। फिर एक, एक स्पेस आगे बढ़े 77 एक साथ बैठा है तो 77 लिख लिया। फिर एक स्पेस आगे बढ़े 75 है तो 75 लिख लिया। ऐसे ही फिर आगे बढ़े 58 लिख लिया। फिर आगे बढ़े 89, 98, 86 एंड 64। तो हमें सबको, आपको क्या करना है, जिनके फोन नंबर में जीरो नहीं आ रहा वो अपने अपने पेयर्स बना के रख लेंगे इसी तरीके से। और आप कितने भी लोगों के, आपके घर के आसपास जितने भी आप लोगों को जानते हो, 4 5 6 10, जितनों का भी लिखना है लिख लो पेयर्स, है ना। दोबारा रिपीट कर देती हूँ। बाबू लाल जी, बाबू लाल जी का नंबर लेते हैं।
बाबूलाल जी का क्या नंबर है? अब है यहाँ पे six two zero one nine eight six seven double eight. और दो तीन नंबर और लेती हूँ। अब हम जीरो वाली भी बातें करेंगे थोड़ी सी, है ना। जिनके फोन नंबर में जीरो आ रहा है ना वो भेज दीजिए, क्योंकि ढूँढने पड़ेंगे मुझे ऐसे। जिनके भी फोन नंबर में जीरो है वो लोग भेज दो। ये वाला काम सब बहुत जल्दी करते हैं, सबसे फास्ट करते हैं। वेरी नाइस। बस बस बहुत है, बहुत है, बहुत है, प्लीज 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 रुक जाइए, बस रुक जाइए। Eight nine eight nine eight nine two five one zero zero seven. अब आप लोग सामने स्क्रीन पे ध्यान देना, ठीक है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा मैंने किसका नंबर लिया है किसका नंबर नहीं लिया, मैं जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए बता रही हूँ। अब हम सीख रहे हैं कि जिन लोगों के फोन नंबर में जीरो आ रहे हैं वो क्या करेंगे, वो पेयर्स कैसे बनाएँगे। तो उनको पेयर बनाने से पहले एक एडिशनल काम करना है। जिन लोगों के भी नंबर में जीरो आते हैं उनको पेयर्स बनाने से पहले एक काम और करना है, ठीक है। वो काम क्या करना है, जहाँ पे भी फोन नंबर में जीरो दिख जाए कहीं पे भी, अब जैसे इनके फोन नंबर में जीरो यहाँ पे है, तीसरे नंबर पे है, आपको ये देखना है जीरो से पहले कौन सा नंबर आ रहा है, पहले जीरो से पहले, तो यहाँ पे जीरो से पहले टू आ रहा है, ठीक है ना सिमरजीत जी, टू ही आ रहा है ना, है ना। तो जीरो को हटा के जो पहला वाला नंबर है हम वही लिख देंगे बस, इसके बाद पेयर्स बनाएँगे। अनूप सर समझ में आ रहा है? ठीक है, फाइन, थैंक यू सर. अब नीचे वाले नंबर में जीरो यहाँ पे आ रहा है, इस वाले जीरो से पहले क्या आ रहा है, एट आ रहा है। एम आई राइट और not? Neeta ji, Narendra ji, Seema ji, Mukesh ji, Mausami ji, Sunesh ji, Tilak ji, Raveem ji, Archana ji, yes और नो? इस वाले जीरो से पहले एट आ रहा है ना दीपाली जी, तो जीरो को हटा के हम एट कर देंगे, राइट। नेक्स्ट नीचे क्या है, अब दो जीरो आ गए, इस वाले जीरो से पहले क्या आ रहा है, वन आ रहा है, जीरो से पहले वन आ रहा है तो जीरो को हटा के वन कर दिया। अब इस वाले जीरो से पहले भी क्या आ गया, वन आ गया, तो जीरो को हटा के फिर वन कर दिया।
तो बात यह है कि जीरो की अपनी कोई वैल्यू नहीं होती, पर जीरो जिस नंबर के साथ आता है उसी की ही जगह ले लेता है। तो जहां पे भी जीरो आ रहा है आपके मोबाइल नंबर में, उस जीरो से पहले जो नंबर है उस जीरो की जगह पे वही नंबर लिख लो। क्लियर? कितने लोगों को नहीं क्लियर हुआ? क्योंकि क्लियर बहुत लोगों को हो गया, जिनको क्लियर नहीं हुआ वो चैट बॉक्स पे कृपया करके बता दें, क्योंकि जब तक आप ये नहीं समझोगे आगे आपको predictions नहीं समझ में आएंगी। चांदनी जी नहीं हुआ, नेहा जी को नहीं हुआ, नेहा जी को नहीं हुआ और चांदनी जी को भी नहीं हुआ। अच्छा जी, लास्ट में है, कहीं पे भी हो, लास्ट में नंबर है तो चांदनी जी नंबर दो अपना, क्या नंबर है आपका? अब जैसे एक नंबर हमारे पास आया है, <clears throat> इन सबको हटाती हूँ। Seven eight two zero eight three six three one zero, seven eight two zero यही नंबर है, राइट? एक ये लग, दो, अब मैं दो नंबर लेके और समझा रही हूँ, और आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग स्क्रीन पर ही देखना अगर आप समझना चाहते हो तो। देखो आप लोग सब सामने देखिए प्लीज, आई रिक्वेस्ट. अब ऊपर वाले नंबर में अलग अलग जगह पे जीरो आ रही है, तो एक यहाँ पे जीरो आ रहा है, इस वाले जीरो से पहले टू है ना, तो इस वाले जीरो को हटा के टू कर देंगे। अब यहाँ पे भी जीरो आ रहा है, इस वाले जीरो से पहले क्या आ रहा है वन, तो इस वाले जीरो को हटा के वन कर देंगे। सिंपल है बस। नीचे क्या है अब, इस वाले ये यहाँ पे जीरो आ गया, जीरो किससे पहले टू है तो जीरो को हटा के टू आ गया। अब इस वाले जीरो से पहले सिक्स है तो इस वाले जीरो को हटा के सिक्स आ गया। सिंपल फंडा है, जहां पे भी आपके फोन में जीरो चमक रहा हो, जितनी बाहर भी चमक रहा हो, जीरो से पहले वाला नंबर जो होगा वो जीरो की जगह पे आप लिख दोगे। क्लियर? I hope clear. तो नंबर डबल हो जाएगा। हाँ जी बिल्कुल डबल हो जाएगा, उसमें घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। अब जो आपने नंबर करा है इसको मॉडिफाई नंबर बोलते हैं। जीरो के बाद जो नंबर बना उसको मॉडिफाई कर लिया हमने तो वो मॉडिफाई नंबर बन गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम इससे पेयर बनाएंगे, ठीक है। तो ऊपर वाले नंबर के पेयर कैसे बनेंगे, 78 एक साथ दिख रहा है तो 78, फिर आगे बढ़े 82 एक साथ दिख रहा है 82, नेक्स्ट 22 दिख रहा है 22, फिर 28, ठीक है। ऐसे ही आगे आगे बढ़ते जाओ एक एक नंबर, 83, फिर थर्टी सिक्स, फिर सिक्सटी थ्री, फिर थर्टी वन एंड फिर डबल वन। इस तरीके से हर किसी के फोन में नाइन पेयर्स बनेंगे, नौ जोड़े बनेंगे, नौ पेयर बनेंगे मॉडिफाई नंबर के बाद, राइट। अब इसके नीचे ये वाला करेंगे अगर, तो ये double nine, nine two, twenty two, twenty seven, seventy nine, ninety five, fifty nine, ninety six, sixty six. अब मुझे बताओ, मैंने आप लोगों को नंबर कैसे मॉडिफाई करना है जीरो वाला वो सिखा दिया, और पेयर्स कैसे बनाते हैं दोनों ही नंबर्स में वो सिखा दिया। सबको क्लियर है? यस और नो? सूर्य कुमार जी, रंजनी प्रसाद जी, जयसिंह जी, अनीता जी, राहुल जी, हरी जी, दीपाली जी, तिलक जी, नीता जी, सनी जी, सबको क्लियर है? अभी भी कोई ऐसा पर्सन है जिसको ना क्लियर हो? ठीक है जी। अब बारी आती है predictions की। अब सुनिए, जैसे कि अभी मेरी इनसे बात हो रही थी राजेंद्र जी, राजेंद्र जी से, है ना, तो इन्होंने बताया था कि जिस व्यक्ति के, मतलब पहले मैं रूल बता देती हूँ फिर ये इनको सुनेंगे हम दोबारा। अब जिन लोगों के भी फोन नंबर में ट्वेंटी सिक्स सिक्सटी टू, मैं लिख देती हूँ, आप आपने पेयर बना लिए सभी के, तो आप अब ये देखना कहीं पे भी twenty six, sixty two, twenty three, thirty two, बहुत ज्यादा हैरान हो जाएंगे आप देख के कि मोबाइल नंबर कितना खतरनाक भी वर्क कर सकता है और कितना बढ़िया तरीके से भी काम कर सकता है। तो जिन भी लोगों को चाइल्ड बर्थ इश्यूज आते हैं ना, या जिनके नंबर में ये एक पेयर दिख जाएंगे आपको, छब्बीस दिख जाए, सिक्सटी टू दिख जाए, ट्वेंटी थ्री दिख जाए, थर्टी टू दिख जाए, जो लोग कंसीव कर, जो लेडीज कंसीव करना चाह रही हैं या जो लोग बच्चे करना चाह रहे हैं, उनके बच्चे नहीं हो पा रहे हैं, चाइल्ड बर्थ में दिक्कत आ रही है, तो ये वाले नंबर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर उनके फोन नंबर में छब्बीस आ रहा हो, बासठ आ रहा हो, तेईस आ रहा हो या बत्तीस आ रहा हो, उसमें से कुछ भी आ रहा हो, तो ये उस प्रॉब्लम को बढ़ा देंगे। चाहे आप कितना इलाज करा लो, कुछ भी करा लो, बहुत ही ज्यादा दिक्कत होगी। अब मैं इनको अनम्यूट करती हूँ। राजेंद्र जी, आप बताइएगा उनके नंबर में क्या क्या था जिनको।
जी।
अ, मैम उनके नंबर के अंदर six two six two six two three two था लास्ट में।
हाँ तो देखो अब जो एक कॉम्बिनेशन खराब आ गया बच्चे के लिए और इनके में वो तीन बार रिपीट हो गया, six two six two six two, right, और फिर थ्री टू भी आ गया, तो सारे नंबर ऐसे आ गए, समझ रहे हो? तो पंद्रह साल तक भी बच्चे नहीं हुए उनको। ऐसी कोई विद्या है आपके पास जो एक सेकंड में इस तरीके से प्रेडिक्शन दे दे बिना कुंडली के? यस और नो? भाई कुछ तो बताओ, आप सभी लोग कभी तो astrologer के पास गए होंगे, न्यूमरोलॉजिस्ट के पास गए होंगे, पंडितों के पास गए होंगे। ऐसी कोई कोई विद्या आपको नहीं बताएगा इतनी आसानी से, पर आप मोबाइल नंबर से बता सकते हो किसी को भी, है ना? तो जिन भी लोगों के बच्चे नहीं हो रहे और वो कितना भी ट्रीटमेंट करा लें, परेशान होते रहेंगे बेचारे, अगर जब तक आप उनका फोन नंबर सही नहीं करा दोगे। ठीक है, तो एक टिप सबसे बड़ी आपको ये मिल गई आज। और थर्टी टू में, ट्वेंटी थ्री में ये भी होता है कि बच्चे हो भी जाते हैं ना, तो बच्चे के बाद जो चाइल्ड हैप्पीनेस होती है ना, बच्चों से जो सुख मिलना होता है वो भी खत्म हो जाता है, उसमें भी दिक्कत आती है। तो जो भी लोग बच्चों को लेके परेशान रहते हैं, अगर उनके फोन में ट्वेंटी थ्री या थर्टी टू आ रहा है तो वो परेशानी देगा। और जितनी भी फीमेल्स है जिनको अपनी सास से प्रॉब्लम रहती है बहुत ज्यादा, तो उनके फोन में ट्वेंटी सिक्स या सिक्सटी टू आ रहा हो तो सास से बहुत भयंकर प्रॉब्लम रहती है। ट्वेंटी सिक्स आ रहा हो या सिक्सटी टू आ रहा हो। मुकेश जी अभी शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है, है ना? <coughs> तो आपको ये पेयर्स में देखना है, राइट? अब नेक्स्ट बात करते हैं money के लिए। ऐसे यहाँ पे कितने लोग हैं जिनके फाइनेंशियल लॉसेस बहुत सारे हो रखे हैं, जिनके पैसे फंसे हुए हैं, लोग पैसे नहीं देते हैं, money ब्लॉक, money स्टक, ऐसी प्रॉब्लम्स किस किस के साथ है? Huge financial losses, property losses, कहीं पैसा लगाया रुक गया, फंस गया, बर्बाद हो गया, बहुत सारे लोग होंगे, बहुत कॉमन प्रॉब्लम है ये। अभी मैं क्या बता रही हूँ आप लोगों को, अभी मैं डायग्नोस करना सिखा रही हूँ। जैसे कि आप जब डॉक्टर के पास जाते हो, पहले डॉक्टर आपसे टेस्ट करा के बीमारी का पता लगाता है, डायग्नोस कराता है, उसी के बाद उसका इलाज हो पाता है। जब तक प्रॉब्लम नहीं पता होगी, इलाज कभी भी सही हो ही नहीं सकता, है ना? तो पहला स्टेप है डायग्नोस, पहले पता लगे पर प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है। तो जो लोग सोल्यूशन के लिए पूछ रहे हैं, थोड़ा थम जाओ, थम जाओ, अभी तो दो ही तीन नंबर की बात हुई है, रुक जाओ, अभी सब कुछ पता लगेगा। जब इतना बता रही हूँ तो आगे भी पता लगेगा, राइट। अब हम बात करते हैं फाइनेंशियल लॉसेस की, क्योंकि वो मेजर प्रॉब्लम है बहुत सारे लोगों की। तो इसके लिए मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि कितने बड़े-बड़े करोड़ों रुपए के लॉसेस मोबाइल नंबर से डिटेक्ट करे हैं हमने। बहुत सारे लोगों के हैं, पर ये सही लगता है मुझे, तो हर बार मैं यही सुनाती हूँ।
फिर फाइव सिक्स आ गया। अब सिक्स के बाद दो जीरो है ना, तो यहाँ पे डबल सिक्स हो जाएगा। और महेश जी, आपके मोबाइल नंबर से मैं ये बता सकती हूँ कि आपको अपने पैसे मांगने में बहुत ज्यादा हेजिटेशन होती होगी और इसके कारण आपका पैसा फंसता होगा। महेश अग्रवाल जी, महेश अग्रवाल जी कह रहे हैं यस एग्जैक्टली। तो चलो एक बार इनको अनम्यूट कर लेते हैं। और आप लोग महेश अग्रवाल जी अनम्यूट कीजिए प्लीज। और काफी लॉस भी हुआ होगा आपका फाइनेंशियल, कहाँ पर है आप? अनम्यूट कीजिए।
हाँ मैडम।
जी सर।
जी मैडम है एक, एक करोड़ रुपए तक का लॉस हो गया समझिए कि पैसे दिए थे वापस आते नहीं मिलते नहीं बहुत प्रॉब्लम्स है। वो पूछने के टाइम पे भी बहुत झिझक होती कि जैसे दो तीन लोग देने वाले हैं रोज बोलते कल देंगे कल देंगे फिर पूछना ही छोड़ देते हैं हम लोग।
अब तो अब बताओ मुझे कैसे पता आपका मोबाइल नंबर देखते ही? मैंने कभी आपको लाइफ में देखा है?
हाँ?
आपने मुझे कभी देखा है?
नहीं नहीं नहीं। अभी सब्जेक्ट की एक्सपर्टीज है ना आप।
बट आपका <clears throat> नहीं, एक्सपर्टीज तो है। मैं ये समझाना चाह रही हूँ, जब ये एक्सपर्टीज हमें हो सकती है तो सोचो एक झटके में मैंने आपका मोबाइल नंबर देखते ही आपकी मेन प्रॉब्लम बता दी,
बिल्कुल आप अब मैं एक बात में बोल सकता हूँ आप थाउजेंड परसेंट करेक्ट है हंड्रेड भी नहीं। और मैं बाई गॉड बोल रहा हूँ कि आप जितना परफेक्टली बोला आज तक कोई भी नहीं बोला।
है ना?
तो देखिए, ऑब्वियसली आप लोग जानना चाहोगे कि ये कौन सा खतरनाक नंबर है जो इंसानों को करोड़ों का लॉस दिखाता ही दिखाता है, चाहे जिसके भी नंबर में आए। तो आपके सामने एक पेयर डिस्प्ले हो रहा है 56 एंड 65। आपके पूरे फोन नंबर में कहीं पे भी आपको एक साथ 56 या 65 दिख रहा हो तो बता दो, चैट पर बता दो। वही लोग बताएंगे जिनके पास 56 और 65 आ रहा है। <coughs> रोहित हसमुख जी, अंजू जी, कोई भी दोनों में से एक भी आ रहा हो, दोनों आ रहे हो, दोनों में से एक भी आ रहा हो, कुछ भी आ रहा हो, सिमर, सिमरजीत जी, ओके। तो होता क्या है देखो, जिन भी लोगों के 56 या 65 आता है, ऐसे लोगों का money स्टक बहुत होता है, money स्टक, फंसना, पैसा फंसना। और प्रॉब्लम ये होती है कि ये लोग अपना ही पैसा मांगने में ना, अगर इन्होंने किसी को दे दिया तो अपना ही पैसा मांगने में हेजिटेशन करते रहते हैं, बहुत हेजिटेट फील करते हैं, अपना ही पैसा मांगने में शर्म आती है ऐसे लोगों को सामने वाले से।
और जिसको पैसा देते हैं वो पैसा देता नहीं है, पैसा मर जाता है। और अगर ये किसी बिजनेस में है, सर्विस में है, तो ये अपने पैसे जो फीस के जायज होंगे वो भी नहीं मांग पाएंगे। कितने लोग रिलेट कर पा रहे हैं जिनके पास 56 और 65 फोन में आ रहा है? रोहित हसमुख जी, सिमरजीत जी, चलो आ, सर बताइए, सिमरजीत सर अनम्यूट कीजिए।
Hello ma'am, thanks for your ma'am.
hello ji.
मतलब जो आपने मुझे दस मिनट में अंदर अंदर जो मुझे बताया ना, I am really shocked because seriously मतलब ऐसे भी मांगता हूँ वो भी नहीं मिलते, और जितना भी मैंने सेल्फ लगाया वो तो जीरो ही हुआ आज तक, बिकॉज दोनों नंबर्स में थे nine three five zero six nine one three one three and seven zero one and seven zero one one zero seven eight zero eight zero. मतलब दोनों नंबर ऐसे हैं मेरे कि जो मुझे बिल्कुल खड्डे में ले जाके खड़े कर दिए इन लोगों ने। कुछ ऐसा फील हो रहा है आज मुझे।
तो अब देखो नंबर्स का प्रभाव है या नहीं है? पूरा प्रभाव है ना हमारा।
हंड्रेड परसेंट पूरा मैम, पूरा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मेरा नेचर तक बता दिया आपने कि मैं वाकई में हेजिटेट करता हूँ। मेरे को इतनी शर्म आती है सामने वाले से, अगर मैंने पाँच सौ भी मांगने तो मैं दो दस बार सोचता हूँ यार मांगू ना मांगू, पता नहीं बेचारे के पास है कि नहीं, जबकि इनके पास होते हैं और वो देते ही नहीं। रियलिटी है ये बात।
सबके पास होते हैं, बस इंसान की नीयत नहीं होती देने की,
हाँ exactly, we are very honest in this.
है ना। तो बस देखिए, अब आप, आपको आज मैक्सिमम लोगों का मैं कोशिश करूंगी कि कुछ नंबर्स कवर हो जाएं, तो आप ऐसे ही झटके में, एक ही झटके में प्रॉब्लम डिटेक्ट कर सकते हो सिर्फ मोबाइल नंबर से, ठीक है। धर्मेंद्र जी, और किस किस के में आ रहा है? रोहित जी, रोहित हसमुख जी, भाई जिनको भी बोलना हो ना, एक्सपीरियंस शेयर करना हो, कृपया करके एक तो वीडियो ऑन करें, पहला काम। दूसरा काम हैंड रेज कर लें, ताकि मैं आप लोगों को ढूंढ पाऊं आप जहां पे भी बैठे हो, वरना सेशन लेट होता चला जाएगा, है ना। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, चलो। तो एक नंबर तो खतरनाक ये है, पैसा लॉस कराने वाला। इसी का ही दूसरा बहन या भाई बोल लो, दूसरा नंबर है 58 एंड 85। अब आपको देखना है आपके फोन में 58 या 85 कहीं चमक रहा है तो सावधान हो जाइए। माधवी जी, आता कैसे है, मतलब क्या आता है? 58 85 जिनके पास भी फोन में आ रहा है, बड़ा ही खतरनाक नंबर है ये, ठीक है। 56 से भी एक लेवल ऊपर है। तो ये क्या करता है, ये तो money ब्लॉक ही करा देता है पूरा। कहीं पैसे दोगे वापस आने ही नहीं है, मांगो चाहे मत मांगो चाहे कुछ भी करो। अच्छा खासा ह्यूज फाइनेंशियल लॉस देता है ये, जितने भी आपके लगभग जमा पूंजी होती है ना, एक बार तो करवा देता है ये पूरी गड्ढे में।
आपको मतलब रिकवर करने में याद रहेगा कि मैंने कुछ लॉस करा है लाइफ में बड़ा। एक तो ये प्रॉब्लम, मतलब बहुत बड़े लेवल का करोड़ों रुपए का लॉस जो देता है वो 56 58 नंबर है। दूसरा, प्रॉपर्टी के रिलेटेड परेशानियां, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट, प्रॉपर्टी नहीं बिक रही, प्रॉपर्टी में पैसा लगाया प्रॉपर्टी फंस गई या पैसा फंस गया, किसी भी तरीके की प्रॉपर्टी से रिलेटेड परेशानियां, प्रॉपर्टी स्टक, ये सारी परेशानियां ही देगा भर भर के। है ये परेशानी आपके साथ मुकेश जी? अनम्यूट करो। <clears throat>
यस मैम, यही प्रॉब्लम है जी। पैसा भी ब्लॉक हो गया, कई लाख रुपए ब्लॉक हो गए, और प्रॉपर्टी ले ही ली थी वो बेच दी, उसके बाद दोबारा नई प्रॉपर्टी ली नहीं जा रही। मतलब पैसा भी ब्लॉक हो गया, प्रॉपर्टी भी नहीं ली जा रही, ना कोई जॉब सेटल हो पा रही, ना कोई बिजनेस सेटल हो पा रहा। अभी एक शॉप फोटो स्टेट की खोली थी, वो भी ब्लॉक हो गई।
अब बताओ, अब मैं फीस के पैसे मांगू आपसे? <laughs> आपकी सारी प्रॉब्लम का मैंने जड़ बता दी कि ये प्रॉब्लम क्यों है आपकी लाइफ में, है ना?
<laughs> मैम प्रॉब्लम है इसका, लेकिन समाधान नहीं मिल पाता, कहीं कहीं भी नहीं मिल पा रहा।
आप आज, आज लग रहा है कुछ समाधान मिलने की उम्मीद है आपको,
astrologer के पास भी गए जब भी नहीं मिला। ये यस मैम।
है ना? तो जब देखो, अगर हम परेशानी नहीं डिटेक्ट कर पा रहे तो समाधान तो भूल जाओ कहीं पे भी।
यस मैम, नहीं मिल पा।
अगर हमने परेशानी पकड़ ली तो समाधान तो चुटकियों का काम है,
Yes ma'am.
ठीक है? और आप सभी लोग बहुत भाग्यशाली हो जो आज इस सेशन में बैठे हुए हो, आपको लास्ट तक समझ में आ जाएगा, क्योंकि अगर आप यहाँ बैठे हो तो अपनी मर्जी से तो नहीं बैठे, क्योंकि इंसानों की प्रॉब्लम का समाधान तभी हो पाता है जब ऊपर वाला चाहता है। आप और मैं, मेरे चाहने से कुछ भी नहीं होता, ठीक है? आप एक ढंग के astrologer से मिलो या आपको ढंग की कोई विद्या मिले, वो तभी होता है जब ऊपर से कृपा बरसती है हमारे ऊपर, तभी हम इस फील्ड में आ पाते हैं। मैं इंजीनियरिंग छोड़ के इस फील्ड में आई हुई हूँ, सोचो, तो कहीं ऊपर वाले की कोई मर्जी है। तो आप भी लोग यहाँ बैठे हो तो कहीं ना कहीं आपको अपनी परेशानियों का समाधान मिलना है, मेरे माध्यम से मिलना है चाहे, राइट? तो ये मान के चलो कि टाइम सही स्टार्ट हो गया आप लोगों का। अब वो आपके हाथ में है कि उसको ऐसे चलाने देना है या अपनी जिंदगी में बदलाव लाना है। वो तो आप देखो, कर्म प्रधान है, गीता में भी लिखा है ना, कर्म तो इंसान को ही करने पड़ेंगे, भगवान सिर्फ आपको एक अपॉर्चुनिटी देगा। अब वो आपके हाथ में है उसको लेना या उसको गंवा देना, राइट? मीत पटेल जी हैंड रेज कीजिए, एक हजार परसेंट रिलेट कर रहे हैं आप। मीत पटेल जी कहाँ पे हैं? जो लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लिखते हैं ना, बड़ी खुशी होती है। एक लाख परसेंट, एक हजार परसेंट, एक करोड़ परसेंट। तिलक राज जी, <clears throat> भाई आप लोग जो चैट बॉक्स पे एक्टिव हो कृपया करके सामने भी आओ।
मीत पटेल जी को ढूंढना पड़ेगा। आ, मीत पटेल जी कहाँ हैं? कैमरा ऑन कर रखा है क्या आपने तिलक राज जी? अनम्यूट कीजिए जी।
हेलो।
जी सर बताइए।
हाँ जी मैम, सही बात है जी, पैसे फंसे हुए पैसे मिलते ही नहीं है। फोन भी कर लिए कितने,
फिफ्टी सिक्स वाले तो फोन ही नहीं कर पाते, फिफ्टी एट वाले फोन भी कर लेते तो भी कुछ नहीं होता।
पैसे मिलते ही नहीं है जी।
तो देखो हम हम तो हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें बस इंसान का मोबाइल नंबर दे दो, हम उसकी पूरी जन्म कुंडली निकाल के दे देंगे कि वो इंसान कैसा होगा, उसके साथ लाइफ में क्या होगा, बिना डेट ऑफ बर्थ के, बिना चेहरे के, बिना नाम के, किसी भी चीज के बिना, फोन से ही पता लग जाएगा, है ना। तो है ना बड़ी कमाल की साइंस, यस और नो? और एक ही सेकंड लगता है बताने में। अनूप शर्मा सर जी थाउजेंड परसेंट। सर आपके पास भी कुछ आ रहा है क्या अनूप शर्मा जी? अनम्यूट करिए अगर करना चाहते हैं जल्दी से।
मैम
जी सर,
मैम मेरे पास जो आ रहा है और मेरे पास जो आ रहा है वो आपका सिक्सटी फाइव है।
कौन सा नंबर आ रहा है? जी,
Sixty five sixty five eighty five दोनों
तो सेम प्रॉब्लम दे रहा होगा आपको।
दोनों नंबर है, दोनों में एक नंबर आ रहा है। मेरे दो मोबाइल नंबर है, दोनों में एक नंबर आ रहा है।
ओके
और बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि मैं पैसा मांग पैसा मांग नहीं पाता हूँ, छोड़ के चलाता हूँ।
ओके,
हाँ जी।
कोई बात नहीं सर, ये प्रॉब्लम खत्म होने वाली है, बस आपकी ये समझ लो एक घंटे की प्रॉब्लम और बची है, ठीक है, इसका सॉल्यूशन एक घंटे में मिल जाएगा आपको। थाउजेंड परसेंट सुनीश जैन जी, ठीक है, मैं सबकी भावनाएं समझ रही हूँ, आप सबका थाउजेंड परसेंट मैच हो रहा है, राइट। हम आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तो देखो किसी का भी पैसा फंस रहा है तो फिफ्टी सिक्स, फिर सिक्सटी फाइव, फिफ्टी एट, एटी फाइव, जब तक ये आपकी लाइफ में आपके साथ जुड़ा हुआ है, ये यही समस्या बरकरार रखेगा, बदल नहीं सकती आपकी सिचुएशन। तो सिचुएशन को बदलना है तो उसके लिए क्या करना होगा वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। ये तो आ, हमने बात करी पैसे फंसने के लिए। अब बात कर लेते हैं कुछ बीमारियों वाले नंबर, जो अलग-अलग तरीके की बीमारियां देते हैं और कैसे बीमारियों को डिटेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो देखो जी, सत्ताईस नंबर या सेवेंटी टू नंबर, या तो टू सेवन आ रहा हो या सेवन टू आ रहा हो, किसी के भी फोन नंबर में आ रहा होगा, एक दो लोगों की तो मैंने भी देखा था। तो ये बैक पेन की समस्या, ज्वाइंट पेन्स की समस्या, किडनी से रिलेटेड समस्या, यूरिनरी इन्फेक्शन, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स से रिलेटेड प्रॉब्लम, ये तो प्रॉब्लम देता ही देता है। और करियर में अनस्टेबिलिटी बहुत देता है। आप जिस भी काम में हो, जिस भी प्रोफेशन में हो, आपको स्टेबिलिटी ही नहीं मिल पाएगी उसमें, कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन अप एंड डाउन चलता रहेगा।
जिनके पास आ रहा है मैं देख रही हूँ, ठीक है। हाँ नेहा कुकरेजा जी, इतना सब कुछ पता लग जाता है मोबाइल नंबर से, बहुत आसान है पता लगाना, ठीक है। और 68 86 आईज प्रॉब्लम देता है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम देता है, ट्यूमर तक दे देता है, कोमा तक दे देता है। ये बहुत सारे लोग देखे हमने, इतनी सीरियस बीमारियां देता है। फिर 44 क्या देता है, आपके डाइजेशन को पूरा हिला देता है। डाइजेशन को कम मत समझना, सारी बीमारियों की जड़ है, पेट से स्टार्ट होती है सारी बीमारियां, सुनी होंगी। अगर आपका डाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, तो सारी बीमारियों की मेन रूट कॉज वही है। तो 44 बहुत खतरनाक नंबर है। Gas, acidity, indigestion, migraine, headache, joint, वो बॉडी पेन्स, हमेशा बॉडी ऐसे रहेगी टूटी हुई, उठा ही नहीं जाएगा, उठने का ही मन नहीं करेगा, हर वक्त फ्रस्ट्रेशन रहेगी माइंड में, कुछ लाइफ में कोई मतलब ऐसा लगता है डल लाइफ एकदम, पूरा आपका स्टमक इस कोई ना कोई प्रॉब्लम देगा ये, पेट से जुड़ी हुई, ठीक है। <clears throat> फिर आ गया 48 एंड 84। 48 एंड 84 कोई भी लंबे समय तक चलने वाली बीमारियां देता है, इनक्योरेबल, जिसका कोई समाधान नहीं मिल पाता, जैसे पैरालिसिस, कैंसर। <clears throat> मतलब एक बार कोई बीमारी आ गई तो वो आई गई बस, फिर वो जाने का नाम नहीं लेती। 28 82 जिन भी लोगों के फोन नंबर में आता है, ये मानसिक परेशानियां भर भर के देता है। ऐसा इंसान खुश रह ही नहीं पाता, सेटिस्फाई रह ही नहीं पाता। डिप्रेशन, मेंटल परेशानियां, सुसाइडल टेंडेंसीज, ऐसे लोगों के घर में सीलन, वाटर लीकेज की प्रॉब्लम रहती है। कितने लोग रिलेट कर पा रहे हैं इससे? <coughs> जितने भी कॉम्बिनेशन मैं बता रही हूँ, कुछ ना कुछ तो आ ही रहे होंगे आप लोगों के फोन नंबर में। 54 और 45 जिनके पास भी आता है, ध्यान से सुनो। जितने लोगों के भी फोन में 54 या 45 आ रहा है, ये आपको किसी ना कि, आपका पैसा किसी ना किसी फालतू की चीजों में खर्च करवाएगा। कभी पुलिस थाने में, किसी को कोर्ट कचहरी में, किसी को दवाइयों में, किसी को हॉस्पिटल में, कहीं ना कहीं के चक्कर आपके बंधे रहेंगे। आप किसी भी एक समस्या में स्टक फील करोगे खुद को।
मतलब कोई समस्या है उसका सोल्यूशन आपको मिल ही नहीं पाएगा, आपको लगेगा भाई मैं एक समस्या में बंद गई हूँ, बार बार उसी में घूमे जा रही हूँ। और जिन भी लोगों के फोन नंबर में फिफ्टी फोर फोर्टी फाइव होता है, उनकी अगर बेटी हो या सिस्टर हो, डॉटर या सिस्टर की लाइफ में भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। जिनकी नहीं है उनके में नहीं होगी, जिनकी है उनके में ही होगी। अगर किसी की डॉटर ही नहीं है तो क्या समस्या होगी? तो अगर किसी के फोन नंबर में फिफ्टी फोर फोर्टी फाइव आ रहा है और अगर उसकी बेटी है तो बेटी को समस्या होगी, डॉटर है तो सॉरी सिस्टर है तो सिस्टर को होगी। आप बताइए। हाँ जी।
मैम मेरे फोन के अंदर लास्ट में फिफ्टी फोर है और अ, मेरी डॉटर को इकोलाई हुआ था और उसे अ, जोधपुर के अंदर एम्स है, एम्स के अंदर तीन बार एडमिट करवाया था, ठीक होके वापस से रिकरेंट इकोलाई हो रहा था। अ, दो तीन और बड़े बड़े डॉक्टर्स के यहाँ पे एडमिट करवाया तो ठीक नहीं हुई। अभी क्या वो ननियाल रहती है दो हजार तेरह पंद्रह से, तो वहाँ पे ठीक रहती है। बीच में एक बार फिर कोविड के टाइम मेरे पास आई थी तो वापस से वही दिक्कत हुई, तो <laughs> मैंने कहा ननियाल ही रहोगी ठीक रहोगी, तो वहाँ पे ठीक है।
तो हाँ, तो बस आपने फोन नंबर तो चेंज कर लिया होगा ना शायद अपना।
हाँ अब नया ले लिया मैंने, वो आपको मैंने भेजा था।
हाँ तो बस उसको यूज करो, ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी उसकी।
हाँ।
थैंक यू सर. तो आप देखो, अब आप खुद सोचो, आपके फोन में आ रहा है और प्रॉब्लम बेटी को भी दे रहा है वो। तो इस तरीके से बहुत पावरफुल एनर्जीज होती है नंबर्स में। अगर अच्छे नंबर होंगे तो अच्छी एनर्जीज देंगे, खराब नंबर होंगे तो कर भी देंगे फिर काम अपना, दोनों तरीके से। मुकेश शर्मा जी कह रहे हैं मेरी लड़की को भी प्रॉब्लम है। <clears throat> एक बार इनको सुन लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। जी बताइए मुकेश जी।
मैम उसके सही लड़के बिल्कुल सही थी और एकदम से पैरों में दिक्कत दिक्कत बननी चालू हो गई है। और मेरे नंबर में लास्ट में फिफ्टी फोर आ रहा है।
आपके पास तो काफी खतरनाक नंबर आ रहे हैं, दो चार नंबर और भी मैच कर गए ना आपके।
जी मैम।
तो अब मैं इसका सोल्यूशन भी बताऊंगी। अभी तो प्रॉब्लम प्रॉब्लम बता दी है, आपको पता लग रहा होगा कि अच्छा ये प्रॉब्लम इस नंबर से हो रही है, ये प्रॉब्लम इस नंबर से हो रही है, है ना। तो किसी को परेशान नहीं होना क्योंकि सोल्यूशन भी है इसका हमारे पास, है ना, राइट। अब देखो कुछ अच्छे नंबर्स मैं दिखा रही हूँ और फिर मैं ये दिखाऊंगी कि मोबाइल numerology किस तरीके से वर्क करती है। <clears throat> ये जो भी लाल कलर से ऊपर नंबर चमक रहे हैं ना जितने भी, 93, 39, 31, 13, 55, 66, 57, 75, 12, 25, 52, 11, ये सारे नंबर सही हैं, अच्छे नंबर हैं, ठीक है, ये सारे नंबर सही हैं। अब आप लोगों के सामने एक एग्जाम्पल पेश किया है मैंने, ये एक नंबर है नीचे, ये किसी मेरे क्लाइंट का नंबर है, ठीक है।
तो इसमें हमने पेयर्स बना लिए, जैसे मैंने आप लोगों को पेयर बनाने सिखाए थे अभी, सारे पेयर्स यही बन गए। अब इसमें जो आठ पेयर आ रहे हैं, जो ब्लैक कलर से आपको दिख रहे हैं, काले रंग से, वो सारे पेयर्स अच्छे हैं। जो रेड कलर से पेयर आ रहा है 85, बस वही खराब है। यस और नो? यस और नो? एक बार सभी लोग, 83 लोग हैं हम, सभी लोग टाइप कर दीजिए यस और no. Chandni ji thank you, सभी को धन्यवाद बहुत बहुत। किसका नो आया? आईफोन। क्या नो है इसमें आईफोन जी? जो भी आईफोन से हैं, इसमें क्या नो है? सभी का यस है, बस आईफोन से हैं उन्होंने नो लिखा है। एक बार दोबारा दिखा देती हूँ, सारी predictions मैच हो रही हैं, क्या बात। Thank you ji, thank you so much. देखो ये जो नंबर है इसमें हमने पेयर बनाए, जैसे हमने पेयर बनाने सीखे थे, तो ये सारे 93 भी आ रहा है ऊपर, अच्छा है, 31 भी आ रहा है वो भी अच्छा है, 11 आ रहा है वो भी अच्छा है, 15 आ रहा है वो भी अच्छा है, 57 भी अच्छा है, 78 आ रहा है वो भी अच्छा है, है ना। 85 आप लोगों को पहले बता चुकी हूँ इससे पहले, 51 अच्छा है, 11 अच्छा है। अब आप सोचो एक नंबर है किसी व्यक्ति का जिसमें आठ पेयर बड़े अच्छे आ रहे हैं, जो मैंने अच्छे बताए हैं वो अच्छे आ रहे हैं, एक पेयर खराब आ रहा है बस 85। तो क्या ये मोबाइल नंबर अच्छी कैटेगरी में आएगा या खराब कैटेगरी में आएगा आपके हिसाब से? आपकी समझ अभी तक जितना मैंने समझाया है एक घंटे में, हमें पूरा एक घंटा हो चुका है, एक घंटे में जितना मैंने पढ़ाया है उसके हिसाब से ये अच्छा है या खराब है? क्या आप इस नंबर को यूज करना चाहोगे या नहीं, ये सोचो। अगर ये नंबर मैं आपको बोलूं कि आप यूज कर लो, तो आप यूज करोगे या नहीं, बस ये बता दो। सिमरजीत जी न्यूट्रल, तिलक राज जी अच्छा है, तिलक राज जी को ही दे देते हैं नंबर फिर। Simranjeet ji thank you so much, Pawan ji thank you. सोने money लॉस का नंबर है एग्जैक्टली। हार्डली दो लोगों ने बोला है ठीक है यस, बाकी सभी लोग समझ गए। तो जी जब 58 और 85 का मैं बता ही चुकी हूँ कि वो क्या करवाएगा, उसके बाद भी ये नंबर ले लेंगे आप, दो लोग जो हैं वो, जो भी दो लोग हैं वो।
Thank you Rajiv ji, thank you so much. Indu ji, क्या डाउट है आपको इंदू जी? टाइप करो, है ना। न्यूट्रल कैसे हो जाएगा सिमरजीत जी? अगर कोई पैसा आपका करोड़ों का money लॉस करा सकता है, आपकी प्रॉपर्टी खत्म करा सकता है, तो न्यूट्रल कहाँ से हो गया? तो बर्बाद करने वाला नंबर हो गया ना। ठीक है, तो जो उसका खराब ट्रेट है वो तो खराब ही रहेगा ना, वो बदल थोड़ा ना जाएगा। तो मेरा समझाने का पॉइंट यहाँ पे ये है कि अगर बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि सिर्फ हमारे फोन में एक ही पेयर खराब आ रहा है, सिर्फ दो ही खराब आ रहे हैं, बाकी तो अच्छे हैं, आपको उस तरीके से नहीं लेना इसको। एक, आपने सुना ना, एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, ऐसा कुछ डायलॉग है, सुना होगा आपने, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी अप्लाई होता है वैसे ही, कि एक खराब नंबर आपकी लाइफ को पूरा ही कर देता है। और वो वर्ड मैं बोलना नहीं चाहती क्योंकि अच्छे वर्ड्स ही बोलना चाहिए हमें, ठीक है। तो इसलिए ये मत सोचिएगा कि एक खराब है, दो खराब है, तीन खराब है, सिर्फ एक भी पेयर खराब आता है। अगर कोई बीमारी वाला कॉम्बिनेशन आ गया, मैं कह रही हूँ पूरा नंबर अच्छा है बस 48 आ गया, तो वो तो बिस्तर पे ला देता है आदमी को। कौन चाहेगा कि हम बिस्तर पे आ जाए? समझ रहे हैं आप मेरा पॉइंट? तो इसकी पूरी समझ होनी चाहिए आपको कि एक पूरा अच्छा मोबाइल नंबर किस तरीके से बनाया जाए, बनाया क्या जाए, उसकी पढ़ाई पढ़ाई होती है, आपको वो समझना पड़ेगा। ये था पेयर्स का। अब बात आती है रिपीटिशन की। थोड़ा सा रिपीटिशन का आइडिया दे देती हूँ। रिपीटिशन क्या होता है? रिपीटिशन का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज रिपीट हो रही है, बार बार आ रही है। जैसे किसी के फोन नंबर में दो का रिपीटिशन है, अब रिपीटिशन भी कितनी बार आ रहा है वो भी मैटर करता है। तो यहाँ पे सारी चीजें तो नहीं बता पाऊंगी, हिंट देती हूँ कि जैसे नाइन नंबर है, अगर किसी के भी फोन में आप पूरे टेन डिजिट में देखो, जो नंबर मॉडिफाई करा है ना आपने, मॉडिफाई नंबर से देखना, अगर नाइन तीन से ज्यादा बार आ रहा है तो मुझे बताओ किस किस के में आ रहा है। मुकेश कुमार जी, काफी प्रॉब्लमेटिक नंबर है जो ये आपका है। <clears throat> देवाशीष साहू जी, आपके फोन नंबर में तो 58 आ रहा है। मैं कह रही हूँ ना, बस एक ही पेयर, अगर ये भी एक पेयर खराब आ गया तो बस समझ लो आप।
हाँ जी, अ, जैसे कि आशीष महाजन जी के पास पांच बार आ रहा है, चार बार आ रहा है, पांच बार आ रहा है, काउंट कर लो आप अपने फोन नंबर में, पांच बार आ रहा है आशीष महाजन जी के पास। दीपाली कोहली जी के पास भी पांच बार आ रहा है। पूरे फोन नंबर में गिन लो। हाँ, मॉडिफाई करना है। होता क्या है ये सुन लो, जिन भी लोगों के फोन नंबर में नाइन तीन से ज्यादा बार आता है, ये, ये आपके लाइफ में कर्जे दिलाता है आपको, कर्जा, डेब्ट्स, लोन्स। और इतना ही नहीं, उसके बाद आप ये एक्सीडेंट, सर्जरी, चोट, injury, high blood pressure, life में फ्रस्ट्रेशन, बिना बात के गुस्सा आना, ये सारी परेशानियां ये नंबर देता है जब नाइन तीन से ज्यादा बार आपके नंबर्स में बढ़ता है। और जितना ज्यादा बढ़ता जाएगा परेशानियां उतनी मल्टीप्लाई होती जाएंगी। नो वॉइस, वॉइस तो आ रही है मेरी, आ रही है ना दीपाली जी? मुकेश कुमार जी कह रहे हैं मैं बहुत परेशान हूँ। माधवी जी एग्री, कहाँ हो माधवी जी? वीडियो ऑन करो जी, बताइए।
फोर टाइम नाइन आ रहा है।
वो तो ठीक है, प्रॉब्लम बताओ, प्रॉब्लम क्या क्या है? सेम प्रॉब्लम्स? ओके जी, ठीक है। तो ये नाइन के रिपीटिशन से हुई। अब बात आती है अगर किसी के में एट का रिपीटिशन हो रहा है, एट दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, जितनी बार भी एट आ रहा हो, तो ऐसे लोगों की लाइफ में बेवजह की स्ट्रगल बढ़ती है। मेहनत करते रहेंगे, कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, ऐसा लगेगा हमने ही सारे पाप कर रखे हैं, हमारे साथ ही ऐसा ही होना है। आपके जो एफर्ट्स हैं वो जीरो, मतलब ऑलमोस्ट जीरो। और ये भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स बहुत देता है, फाइनेंशियल स्ट्रगल, कोर्ट कचहरी में फंसा देता है, ज्यादा बार आने लग जाता तो। फोर का रिपीटिशन होता है, जैसे किसी के पास double four, triple four, triple time four, ऐसे लोगों के पास बैठे बैठे परेशानियां आती हैं अपने आप, बुलाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। एक के बाद कोई ना कोई परेशानी लगी रहती है चेन बना के। कोर्ट कचहरी भी बहुत करवाता है ये फोर और एट का repetition. Oppo F seventeen pro, कहाँ हैं आप? इतना सुंदर नाम, ओप्पो एफ सेवनटीन प्रो कहाँ पे है? ओप्पो से जो भी है।
कहीं दिख रहे हैं किसी को ओप्पो? <clears throat> भाई वीडियोस ऑन कर लो। Oppo F seventeen pro videos video on करें प्लीज। उसका क्या रास्ता है? उसका रास्ता आने वाला है बस आपके सामने, रास्ता भी आने वाला है। मुझे अभी दिखे थे फिर गायब हो गए, चलो छोड़ो कोई बात नहीं। एक हमारे पास सोनेश जैन जी भी है शायद, वो भी कुछ कहना चाह रहे हैं। कहाँ पे है सोनेश जी? चलो नहीं दिख रहे, छोड़ो। मैम परेशानी बहुत है जीवन में, लेकिन मुस्कुराना नहीं छोड़ते हम। बस आज आज तो लग रहा है कि सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। हाँ जी बिल्कुल सॉल्व होंगी, मैं कह रही हूँ ना, आप यहाँ पे बैठे हो तो प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए ही बैठे हो। अब सुनो आप मेरी बात, सेवन हो गया, सॉरी एट हो गया, नाइन हो गया, फोर हो गया। अब सेवन का और बताती हूँ लास्ट में कि सेवन रिपीटिशन होता है तो क्या होता है। जिन भी लोगों के फोन में सेवन दो या दो से ज्यादा बार भी आ रहा हो, दो तीन चार पांच, ठीक है, ये इंसान को ना एकदम कंफ्यूजन में रखता है नंबर। इंसान डिसीजन नहीं ले पाता, सिर्फ ओवर थिंकिंग करता रहता है और हर चीज की ना बहुत गहराई तक जांच पड़ताल करता रहेगा ऐसा व्यक्ति। मतलब बात की जड़ तक पहुंचना, बाल की खाल निकालना अननेसेसरी। जैसे वो सीआईडी वाले लोग होते हैं ना, छानबीन करते रहते हैं, बहुत ज्यादा देखते रहेंगे। तो ये सात नंबर की टेंडेंसी होती है ऐसी। और इसके कारण क्या होता है, इनकी लाइफ में हर चीज इनको लेट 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 मिलती है, हर चीज लेट हो जाती है इनकी लाइफ में, क्योंकि ये सही समय पे डिसीजन नहीं ले पाते। ये सिर्फ रिसर्च में ही लगे रहते हैं मोस्टली। और इनके साथ चीटिंग्स भी होती हैं रिलेशनशिप में। जिन लोगों के फोन नंबर में सेवन ज्यादा आ रहा है उनको relationship issues बेहद देता है। अगर किसी की शादी नहीं हो पा रही तो चेक कर लो कहीं उसके फोन में एट रिपीटिशन सेवन रिपीटिशन तो नहीं है, टू का रिपीटिशन तो नहीं है। संतोष गायकवाड़ जी कहाँ हैं? पता नहीं ये लोग कहाँ हैं जो रिप्लाई कर मैसेज कर रहे हैं, है ना। तो ये परेशानियां ये देते हैं नंबर्स इस तरीके के। अब ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, अब बहुत सारे लोग भर भर के पूछ रहे हैं सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन क्या है, रेमेडी बता दो। तो मोबाइल numerology में रेमेडी है एक अच्छा मोबाइल नंबर रखना एज पर numerology. Numerology के हिसाब से आप अपनी अगर डेट ऑफ बर्थ है तो उसके हिसाब से रखो, नहीं है तो उसके लिए दूसरा मेथड है, दोनों मेथड्स हैं। सॉल्यूशन ही बता रही हूँ, सॉल्यूशन ही बता रही हूँ, है ना। तो अब लोग हम सीधा सॉल्यूशन पे आते हैं, क्योंकि कुछ टाइम में लोग मुझे हो सकता है वहां से निकल के मारने भी आ जाए कि सॉल्यूशन बताओ, अब प्रॉब्लम बहुत बता दी, है ना। तो हम सॉल्यूशन की बातें करते हैं। तो पहले सॉल्यूशन में क्या है, आपको ये पता होना चाहिए कि हमें आपको क्या क्या पता होना जरूरी है। Half knowledge is always dangerous, ये आप लोगों ने सुना होगा। आधी अधूरी नॉलेज खतरनाक होती है बहुत ज्यादा, या तो बिल्कुल ही ना हो, और अगर हो तो पूरी हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रही हूँ, मेरे साथ आप सीख सकते हो basic to advance mobile numerology, जिसके माध्यम से आपको ये समझ में आ जाएगा कि मोबाइल नंबर किसी के लिए भी कैसा होना चाहिए, अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, या आगे और किसी और के लिए। तो सबसे पहले जब numerology की बात हो रही है तो नंबर्स की समझ होनी बहुत जरूरी है। बेसिक चीजें कि वन टू नाइन नंबर्स क्या इंपॉर्टेंस क्या होता है, क्या रोल होता है, कैसे नंबर्स काम करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको ये पढ़ाती हूँ, ठीक है। दूसरी बात है पेयर्स ऑफ नंबर्स, जो मैंने आप लोगों को अभी समझाए 56, 58, 65, 23, 62, 27, 48, 44, ये सब क्या है, पेयर्स हैं। ऐसे करके 10 नंबर से लेके 10 से लेके 99 तक के पेयर्स बनते हैं। तो उनकी पूरी डिटेल जानकारी आपको होनी चाहिए कि हर एक नंबर क्या बता रहा है। हर एक नंबर की 5-6 predictions होती हैं, 5-6 एट्रीब्यूट्स हैं, है ना। और कौन सा नंबर बहुत अच्छा है, कौन सा नंबर बहुत खराब है, जो होना ही नहीं चाहिए आंखों के सामने। तो इसकी आपको पूरी डिटेल नॉलेज मिलेगी इसमें। फिर इसके बाद है कंपैटिबिलिटी ऑफ नंबर्स। अब जैसे हमने पेयर्स की बात करी, रिपीटिशन की बात करी, तीसरी चीज है टोटल, मोबाइल नंबर का टोटल। तो मोबाइल नंबर का टोटल कैसे होगा, वो हम कंपैटिबिलिटी जान के करते हैं। अगर किसी की डेट ऑफ बर्थ है तो उसके हिसाब से करते हैं, जिसके पास डेट ऑफ बर्थ नहीं है उसके लिए दूसरा मेथड है, तो उसके लिए हम वैसे करते हैं। फिर आ गया कि कौन सा नंबर कितनी बार रिपीट हो रहा है, उसका क्या रिजल्ट आ रहा है, जैसे मैंने अभी समझाया आपको। कौन सा नंबर कितनी बार रिपीट होना चाहिए, कितनी बार रिपीट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वो एक अलग से बड़ा टॉपिक है। कम से कम इस टॉपिक को समझाने में ही 1.5 घंटा लग जाएगा मुझे मिनिमम, ठीक है। फिर ये कुछ हमारे फोन में स्पेशल नंबर्स होते हैं। स्पेशल नंबर्स का मतलब ये नहीं है कि सारे अच्छे नंबर हैं, है ना, पर स्पेशल होते हैं कुछ ना कुछ। तो ये अलग से मैं पढ़ाती हूँ, double one, double two, double three, ये स्पेशल नंबर्स मैं बताती हूँ। फिर मीनिंग ऑफ जीरो, जीरो कहाँ पे आना चाहिए, कहाँ पे नहीं आना चाहिए, कितनी बार आ सकता है, इसके सारी डिटेल्ड मैं सारी चीजें क्लियर करती हूँ। नेक्स्ट इज सक्सेस नंबर्स. आपको लाइफ में सक्सेस चाहिए, सबको अलग अलग तरीके से चाहिए, किसी को health में चाहिए, किसी को रिलेशन में चाहिए, किसी को करियर में चाहिए, किसी को money में चाहिए, किसी को चाहिए सिर्फ दिमाग में शांति रहे और कुछ नहीं चाहिए।
है ना। तो सबके लिए सक्सेस का मीनिंग अलग होता है, तो वो सक्सेस नंबर्स आपके लिए कौन से हैं वो इसमें मैं आपको बताऊंगी, पढ़ाऊंगी। नेक्स्ट एडवांस, अब जैसे हमने दो दो नंबर के पेयर बनाए, ऐसे हम अब तीन तीन नंबर के पेयर्स भी बनाते हैं। इसमें तीन तीन नंबर के पेयर बनाने के ये वैदिक ग्रिड के हिसाब से बनाते हैं, तो इसमें वैदिक मोबाइल numerology भी मैं सिखाती हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से बनाया गया है, बेसिक पूरा कोई पांचवी क्लास का बच्चा भी पढ़ सकता है, बेसिक से लेके एडवांस तक आप इसको पूरा, इसके बाद आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी लाइफ में, ठीक है। तो इसमें ट्रायंगुलर रिलेशनशिप, त्रिकोण संबंध, डायगोनल रिलेशनशिप, चौथी दृष्टि, सिक्स प्लेन्स होते हैं इसमें, hostile numbers, L shape combinations, ये सब टेक्निकल चीजें हैं इसमें, पर बहुत आसान है। बस उसका माध्यम यही है कि थ्री वन नाइन आ रहा है तो क्या होगा, वन सेवन एट आ रहा है तो क्या होगा, टू एट फोर आ रहा है तो क्या होगा। ऐसे ऐसे नंबर हैं इसमें जो काल सर्प दोष आपके मोबाइल नंबर से बता देंगे। मोबाइल नंबर से काल सर्प दोष, पितृ दोष, ये भी पता लग जाता है। कौन से लोग एडिक्शन में जाते हैं, सुसाइडल टेंडेंसी कौन से नंबर देते हैं, कौन से लोग सुसाइड करते हैं, किन लोगों को जेल होती है, जेल योग पता लग जाता है इससे। कहने का मतलब है जितनी भी चीजें होती हैं वो सारी डिटेल में आपको इसमें पता लग जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा हम सभी लोग मोबाइल में स्क्रीन सेवर यूज करते हैं, है ना, तो हर रंग में एनर्जी होती है और जो भी पिक्चर हम यूज कर रहे हैं उसका भी बहुत बड़ा प्रभाव होता है हमारे मन के ऊपर। तो लकी मोबाइल स्क्रीन सेवर्स कौन से होंगे आपके लिए, वो इसमें कंप्लीटली इंक्लूडेड है। मोबाइल के कवर के कलर कौन से होने चाहिए, कवर के कलर तो ले ही सकते हो आप, डेढ़ सौ दो सौ रुपए के आते हैं, वो यूज करते होंगे सब, तो उसका भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है, वो भी इसमें मैं आपको पढ़ाऊंगी। फिर आप जिस भी प्रोफेशन में हैं, जो भी आपका करियर है, उसके हिसाब से मोबाइल में कौन से नंबर आने चाहिए। और स्नैपशॉट predictions, जैसे आपने झट से मोबाइल नंबर देखा किसी का और आपको एक सेकंड में पता लग गया कि ये कितना खराब है और कितना बढ़िया है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। तो ये basic to advance mobile numerology है। इसके अलावा कुछ बोनसेस एडिशनल हैं इसमें जो बेसिक टू एडवांस के अलावा है एडिशनल, जो मैं आप लोगों को एज अ गिफ्ट दे रही हूँ आज, ठीक है। तो इसमें है कि वन नंबर की मोबाइल कंसल्टेंसी, मतलब आपका नंबर कैसा होना चाहिए, आप मुझसे पढ़ने के बाद ये मुझसे आप सलाह ले सकते हैं एब्सोल्युटली। इसमें जो भी लोग बेसिक टू एडवांस में मेरे साथ जुड़ेंगे उनके लिए ये एक्स्ट्रा एडिशनल बोनसेस रहेंगे। उसके बाद है Vastu के हिसाब से फेवरेबल डायरेक्शंस हमारी कौन सी रहेंगी, वो आपको इसमें पता लगेगा। नेक्स्ट है कि ये एक सर्टिफाइड कोर्स है, प्रोफेशनल सर्टिफाइड कोर्स है। तो जो भी लोग अपना प्रोफेशन भी आगे बनाना चाहेंगे कि हम भी दूसरों लोगों को कंसल्टेंसी दें कि भैया तुम्हारा नंबर खराब है, इसको सही कर लो, और उसके लिए आप फीस भी चार्ज करना चाहते हो, तो आप एब्सोल्युटली कर सकते हो। ये प्रोफेशनल सर्टिफाइड पूरा बेसिक से एडवांस कोर्स है।
उसके बाद इसमें आपको रेडीमेड ट्वेंटी वन से ज्यादा मोबाइल वॉलपेपर्स मिलेंगे, जो आप देखोगे आप एक एक हफ्ते में रिजल्ट आता है ऐसे लोग, ऐसी चीजों का जो हम अपने फोन में यूज करते हैं, राइट। तो ये आपको वॉलपेपर्स मिलेंगे। इसके बाद मोबाइल का पासवर्ड भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो वो पासवर्ड कैसा होना चाहिए वो भी मैंने इसमें कवर कर रखा है, जबकि लोग इसमें कभी भी नहीं पढ़ाएंगे आपको, राइट। नेक्स्ट, काफी लोगों के लिए ये एक रामबाण है कि जो भी लोग फाइनेंशियली डिफिकल्ट पोजीशन में हैं या एक सेकंड अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं अर्निंग की, तो ये उनके लिए मैं दो क्लासेस इसमें अरेंज करती हूँ, जिसमें मैं ये सिखाती हूँ कि आपने मेरे से मोबाइल numerology पढ़ लिया, अब इसके बाद आपको कमाने कैसे शुरू करना है। और आप लोगों को जान के बहुत हैरानी होगी कि जो लोग मेरे से पढ़ते हैं ना, वो बीच में ही कमाना स्टार्ट कर देते हैं, पहली दूसरी तीसरी क्लास के बाद ही कंसल्टेंसी लेना स्टार्ट भी कर देते हैं, है ना। तो इसमें मैं ये भी सिखाती हूँ कि आपकी शुरुआत से कैसे स्टार्ट करना है कमाना। अगर आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है तो वो मैं आपको सिखाऊंगी। फिर इसमें आपको सॉफ्टवेयर दिया जाएगा ताकि आपका काम और भी आसान हो जाए। आप उसमें किसी का भी नंबर डालो, वो सॉफ्टवेयर आपको सारे गुड पेयर्स बैड पेयर्स निकाल के दे देगा। उसके बाद उनकी डिटेल इंफॉर्मेशन भी दे देगा कि गुड में क्या गुड है और बैड में क्या बैड है। तो ये भी आपको सॉफ्टवेयर एब्सोल्युटली इसमें एज अ गिफ्ट मिल रहा है। इसके बाद रिवीजन इसमें इंक्लूडेड है। फॉर एग्जाम्पल, आपने मेरे से एक बार सीख लिया, आपको लगता है कि हमें दोबारा सीखना है या दोबारा मन कर रहा है ज्वाइन करने का, तो आपसे कभी भी दोबारा फीस नहीं मांगी जाएगी। ऐसा पूरे इंडिया में कहीं पे भी कोई नहीं करता। हर इंसान डबल फीस चार्ज करता है जब भी आप दोबारा ज्वाइन करने के लिए बोलोगे। तो यहाँ पे मेरा पर्पस है कि आप लोग आओ, सीखो, अपनी लाइफ को सही करो और दूसरों को भी गाइडेंस दो, क्योंकि लोग बहुत परेशान हैं दुनिया में। तो आपको एक उनके लिए सपोर्ट सिस्टम बनना है, अपनी लाइफ सही करने के बाद दूसरों के लिए भी एक सपोर्ट सिस्टम बनना है। तो इसलिए इसको इस तरीके से बनाया गया है कि कोई भी कसर ना छोड़ी जाए आप सबके लिए। सबसे मेगा बोनस क्या है इसमें, आपको एक पूरा full fledged premium remedy course मिल रहा है इसमें, जिसमें आपको हर प्रॉब्लम की एडिशनल रेमेडीज भी मिलेंगी, ठीक है। तो ये भी इसमें इंक्लूडेड है। तो ये नाइन बोनसेस आज आपको स्पेशली मिलने वाले हैं। अब ये कोर्स चलता कैसे है, कितनी क्लासेस होती हैं? टोटल आठ क्लास होती हैं, जिसमें से कि चार या पांच क्लासेस मैं लाइव लेती हूँ। कभी कभी चार में हो जाता है, कभी कभी पांच क्लासेस में होता है, ठीक है। और उसके बाद जो तीन क्लासेस बचती हैं वो मैं आपको हमारी जो लाइव रिकॉर्डिंग्स हैं वो देती हूँ, ताकि वो आप कभी भी देख लो, वो आपकी एडिशनल लर्निंग के लिए है। जो भी चीज आपको सिखाई जाएंगी उसका आपके पास आपके पास लाइफ टाइम एक्सेस रहेगा। ऐसा नहीं है कि दो दिन के लिए रहेगा, सात दिन के लिए रहेगा, पंद्रह दिन के लिए रहेगा, ऐसा नहीं है। हमेशा जो चीज आपको दी गई है वो आपके पास रहेंगी। अब वो क्या है, एक रिकॉर्डिंग्स है, जो आप लाइव क्लास करोगे उसकी रिकॉर्डिंग्स मिलेंगी, और जो मैं पीडीएफ यूज करती हूँ एज it is वही सेम पीडीएफ आपको दे दी जाती है, राइट। तो अब ये जो स्टार्ट हो रही है हमारी क्लासेस, नया बैच जो स्टार्ट हो रहा है वो पांच दिसंबर से हो रहा है, लगभग पांच दिसंबर के आसपास ही हो रहा है, और टाइमिंग रहता है यही साढ़े आठ बजे से दस बजे तक का।
ऑल्टरनेट क्लासेस रहेंगी, एक दिन छोड़ के एक दिन रहेंगी, <clears throat> चार या पांच क्लास में कवर हो जाएगा, ठीक है। <coughs> एक सेकंड दीजिएगा प्लीज। हाँ जी सॉरी, ठीक है। तो ये हमारा कोर्स का शेड्यूल रहेगा, और जब हमारा ये प्रोग्राम हो भी जाता है ना कंप्लीट, उसके बाद भी हर हफ्ते दस दिन में मैं क्वेरी क्लासेस लेती रहती हूँ, जो आपको और कहीं नहीं मिलेगा। मतलब आपको इसको पढ़ने के बाद भी मेरा सपोर्ट मिलता ही रहेगा, कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हमें नहीं आया, तो I am always with you, ठीक है। <clears throat> अगर इस पूरे प्रोग्राम की फीस की बात करें तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड से ज्यादा आपको चीजें इसमें मिल रही हैं, जिसकी वर्थ इतनी है। पर आप लोगों को कितना पे करना है? ओनली थर्टी टू हंड्रेड। थोड़ा खांसी हो गई मुझे, आई एम सॉरी। तो <clears throat> ये ऑफर उन्हीं लोगों के लिए रहेगा जो लोग नेक्स्ट फिफ्टीन मिनट्स में इस अपॉर्चुनिटी को अवेल कर लेंगे, राइट। तो जो भी लोग आना चाहते हैं, जो भी लोग चाहते हैं कि हमारी लाइफ की प्रॉब्लम्स खत्म हो, और मैं एश्योरिटी दिलाती हूँ कि आप लोगों के लिए लाइफ चेंजिंग साबित होगा ये, राइट। तो जो भी लोग डिसाइड कर चुके हैं, फटाफट से फिफ्टीन मिनट्स मिल रहे हैं आप लोगों को, आप गूगल पे कर सकते हैं, पेटीएम कर सकते हैं और अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। <clears throat> सॉल्यूशन इसमें यही है, एक सॉल्यूशन इसमें यही है कि आप एक नया नंबर चूज करो, क्योंकि जो आपके फोन में नंबर आ गया है उसको तो आप हटा नहीं सकते। क्या आप उस नंबर को हटा सकते हो? अगर आपके फोन में फिफ्टी एट आ गया तो ऐसा पॉसिबल है कि आप फिफ्टी एट हटा के कोई और नंबर रख लो? ऐसा नहीं हो सकता। पूरा ही फोन नंबर आपको रखना पड़ता है दूसरा। तो पुराने नंबर को जैसा चल रहा है वैसे चलने दो, एक नया नंबर यूज करो जो numerology के हिसाब से है, और उसका सारा मेथड आपको मैं समझाऊंगी ए टू जेड, ठीक है। जितने भी लोग आते हैं उनको सबको नंबर्स आसानी से मिलते हैं, मैं पूरा गाइड करती हूँ, तो आप उसकी चिंता फिक्र मत करो, बिल्कुल भी चिंता मत करो उसकी।
<clears throat> Okay Vivo eighteen eleven जी, ओके। ये जो अपॉर्चुनिटी आप लोगों को मिल रही है ना, अभी जो पंद्रह बीस मिनट है इसी के लिए ही मिल रही है। आप यकीन करो कि बत्तीस सौ रुपए में आजकल नर्सरी क्लास की फीस भी डिपॉजिट नहीं होती एक महीने की। नर्सरी क्लास की फीस भी जमा करने जाओगे ना तो भी कितने पैसे देते हो आप लोगों को पता ही होगा, आजकल दस दस हजार रुपए फीस है। और यहाँ पे आपको अपनी लाइफ बदलने के लिए एक कितनी गजब अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो ये अब आपके हाथ में है। अगर आप लोग चाहते हो कि भाई अपनी किस्मत आपको बदलनी है तो पढ़ो, नहीं चाहते तो कोई बात नहीं। अगर जो लोग फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स बोलते हैं, मैं बोलती हूँ अगर आपका भी फोन टूट जाए तो आप कहीं से भी फोन खरीदने जाओगे, है ना, कहीं से भी पैसे अरेंज करोगे क्योंकि आपको फोन खरीदना है। तो ये हमारी लाइफ में प्रायोरिटीज होती हैं। <clears throat> कल कभी भी नहीं आता, तो जो भी लोग चाहते हैं वो जल्दी से एनरोल कर लें, right. Tarun Kumar ji thank you so much. आप ना जिस नंबर पे ये जो सामने नंबर दिख रहा है ना, इसी पे स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए। जो भी लोग फीस सेंड कर रहे हैं वो लोग फटाफट से इसी नंबर पे फीस स्क्रीनशॉट भेज दें। ऐसे मौके ना लाइफ में बहुत कम आते हैं, राइट। तो इसको एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी समझो आप लोग <clears throat> और इस कोर्स में आ जाओ, आपकी लाइफ बदल जाएगी, आपकी भी बदल जाएगी और आपके घर वालों की भी बदल जाएगी और आप भी आगे बदल पाओगे। सिमरजीत जी कहीं और से भी कर सकते हो, किसी और के नंबर से भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चांदनी जी क्या क्वेश्चन है आपका? वीवो एटीन इलेवन क्या क्वेश्चन है? राजेंद्र कुमार जी <clears throat> ओके ठीक है, वीवो 1811 जी, ओके आप स्क्रीनशॉट भेज दीजिए वीवो 1811 से जो भी हैं। चांदनी जी कितने दिन की क्लास है? मैंने बताया 4 टू 5 क्लासेस रहेंगी लाइव, या तो 4 या 5। नेहा कुकरेजा जी बहुत सिंपल है, आजकल सबको आता है ऑनलाइन पे करना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, आप किसी और के थ्रू भी करा सकते हो। नेहा कुकरेजा जी। <clears throat> जो लोग ये बोल रहे हैं कि, अ, 3200 अभी नहीं हो पा रहे, वो 2000 पे करके सीट बुक करा सकते हो और क्लास से पहले आप बाकी का रिमेनिंग कर देना। <clears throat> पायल घाघरे जी, अ, क्या प्रॉब्लम है बताइए। पायल घाघरे जी, नेहा कुकरेजा जी, अ, सामने आपको नंबर दिख रहा है ना, इस पे करके अपनी सीट रिजर्व करा लीजिए। <clears throat> हाँ जी, अ, वीवो 1811 जी, यस ओके। चांदनी जी आपका क्या क्वेश्चन है? सोनेश जैन जी, अ, आप पे कर दीजिए, मैं आपको बता दूंगी। सोनेश जैन जी। <clears throat> पायल, आ, आप व्हाट्सएप करो, पायल घाघरे। व्हाट्सएप कर दीजिए जिन भी लोगों की फीस आ रही है, ताकि आप लोगों को ग्रुप में ऐड कर लिया जाए। चांदनी जी <clears throat> ऐसे कोई फिक्स नहीं करी है 5 से कौन सी तारीख तक चलेगी, बस ये कह सकती हूँ विद इन 10 डेज खत्म हो जाएंगी क्लासेस, 5 तारीख से 15, अ, दिन तक खत्म हो जाएंगी। <clears throat> अलका जी अगर कोई क्लास मिस होती है तो आप रिकॉर्डिंग देख सकते हो लाइव क्लास की, और अगर दूसरे बैच में ज्वाइन करना होगा तो वो भी कर सकते हो। इतने सारे ऑप्शंस आप लोगों को मैंने दे दिए हैं, इसमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी दे दी है कि मुझे नहीं लगता कोई और देता होगा। और इतनी फीस में, इसकी डबल फीस में भी आपको कोई नहीं पढ़ाएगा जितना मैं इसमें पढ़ाऊंगी। ये आपको आने के बाद समझ में आ जाएगा।
पढ़ाऊंगी और उसके बाद इसको सही कैसे करना है, इंप्लीमेंट कैसे करना है, वो सारी चीजें आप लोगों को डिटेल में सिखाई जाएंगी। एस के जैन जी, कोई भी रेमेडी नहीं है इसमें। मोबाइल नंबर में जब तक आप मोबाइल नंबर सही नहीं रखते, इसके अलावा कोई रेमेडी नहीं होती इसकी। एक अच्छा मोबाइल नंबर रखना ही इसकी रेमेडी है। समय का सदुपयोग करते हुए जल्दी जल्दी कीजिए। हाँ जी चांदनी जी, जो सामने नंबर है ये गूगल पे पर भी है, पेटीएम पर भी है, इसी नंबर पे आपको करना है। बत्तीस सौ रुपये तो आपको पता भी नहीं लगेंगे कि आप कहाँ खर्च कर देते हो लाइफ में, है ना। तो इसमें इतना मत सोचो, इसमें आपको इतनी सारी चीजें सिखाई जाएंगी आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, राइट। एस के जैन जी, मिलकर क्या हो जाएगा? <laughs> मिलने से अच्छा है कि आप इसको सीखो। <clears throat> बाकी किसी का कोई सवाल जवाब रह गया है तो दोबारा चैट बॉक्स पे भेज दीजिए प्लीज, किसी का कोई डाउट, क्वेश्चन, कुछ और। वेरीफाई वीवो 1811 जी, स्क्रीनशॉट भेज दीजिए आप। ओके, मैं देखती हूँ एक सेकेंड।
अपना नाम भी लिख के भेज दीजिए, जिन भी लोगों ने स्क्रीनशॉट भेजे है ना, अपना नेम भी भेज दीजिए। ग्लोबल ग्रीन से कौन है हमारे पास? ग्लोबल ग्रीन से अंजू जी आपका हो गया, स्क्रीनशॉट आ गया आपका। और ये कौन है, इनका नाम नहीं है। जिन भी और दो तीन लोगों का <clears throat> यहाँ पे मुझे दस लोगों के स्क्रीनशॉट दिख रहे हैं, बट कुछ लोगों के नाम नहीं है यहाँ पर। आपका नहीं दिख रहा मुझे, किसका है ये? वीवो एटीन से क्या नाम है आपका? Vivo eighteen eleven. Okay Simarjeet ji, okay. Anju ji आपका हो गया। रवीम जी आपका नेम लिख के भेज दीजिए मुझे, आया तो है, अब कुछ लोगों के नेम नहीं है उसमें। राजेंद्र कुमार जी, पेयर्स के बारे में बात क्लास में ही हो पाएगी, it's a very big topic. Okay Hemal ji, आपने अपना नाम लिख के भेजा है, आपने स्क्रीनशॉट भेज दिया क्या आपने हेमल जी? हेमल बख्शी जी। अभिलाष जी आपने तो एनरोल कर लिया है ना शायद कोर्स में। अनीता दयाल जी, बहुत ही प्रॉब्लमेटिक नंबर है आपका, फोर्टी एट रिपीट हो रहा है। हेमल जी, अगर आपने फीस डिपॉजिट कर दी है तो स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। और अभिलाष जी आपका जो डाउट है वो क्लास में क्लियर हो जाएगा। ओके रवीम जी आपका आपने भेज दिया है, थैंक यू सो मच।
वीवो नाम से कौन है? वीवो आपका स्क्रीनशॉट नहीं आया, आप एक बार नाम बता दीजिए अपना। जल्दी जल्दी कीजिए प्लीज, फास्ट कीजिए, जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हैं टाइम का सदुपयोग करें। कोई डाउट है तो फटाफट से पूछ लीजिए और जल्दी से कीजिए। अनीता जी ऐसा नहीं होता, फोर्टी एट नंबर कैसे अलग कर दोगे फोन में से, आप ये बताओ मुझे, कौन सा तरीका है फोर्टी एट नंबर अलग करने का? ऐसा नहीं होता, मैं वही कह रही हूँ, तभी ये कोर्स बनाया गया है, इसके पीछे इसका कोई लॉजिक है, इसको आपको पूरा समझना पड़ेगा। ऐसा नहीं होता कि कोई नंबर खराब आ रहा है तो उसको हटा दो फोन में से, पूरा ही नया नंबर चेंज करना पड़ता है। अगर आपको परेशानियां सॉल्व करनी है तो सीखो इस चीज को, और नहीं करनी तो कोई बात नहीं। शॉर्ट में नहीं बताया जा सकता राहुल जी, शॉर्ट में नहीं बताया जा सकता। तो बाकी जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं फटाफट से एनरोल करें जो भी लोग चाह रहे हैं। रंजनी प्रसाद जी, रोहित जी, सिम, सिमरत, सोनाली, वजाहत, राजीव जी, राजीव सिंह, नारायण जी, नारायण दास, नारायण पाटिल, माधवी, कृष्णा सिंह, हेमल बख्शी, दत्ताराज जी, चांदनी, फटाफट से कीजिए। हाँ जी आपका स्क्रीनशॉट मिल गया रवीम जी। चांदनी जी आप क्या बोल रहे हो, ट्रांसफर कर रहे हो? ओके। लास्ट के टू मिनट्स बचे हैं तो फटाफट से एक्शन ले लीजिए बाकी सभी लोग। ओके हेमल बख्शी जी, आपका नाम होगा वीवो से आई गेस, है ना? आपका भी स्क्रीनशॉट आ गया है।
जितने भी लोग बैठे हो कुछ तो बोलो। जिन लोगों ने एनरोल कर लिया वो लोग लीव कर सकते हैं सेशन को, और जो लोग फीस पे कर रहे हैं वो लोग मुझे फटाफट से बता दो ताकि आप लोगों का वेट कर लूं मैं। सनी सिमरजीत जी ओके, अपना नाम लिख के भेज देना आप स्क्रीनशॉट के साथ। Alka ji okay, no problem Alka ji आपका आ गया है, आपका स्क्रीनशॉट आ गया है। रवीम जी आपका भी आ गया है। अनीता जी, सॉरी अलका जी आपका भी आ गया है जी। चांदनी जी फटाफट से कीजिए, स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। आपने कर दिया है तो स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। ओके मुकेश जी, ओके मुकेश शर्मा जी आप मुझे व्हाट्सएप कर दो। मुकेश शर्मा जी ये जो सामने नंबर है ना, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर दो और अपना नाम लिख के भेज देना जी। अनीता दयाल जी पूरा ही नंबर बदलना पड़ेगा, पर पूरा नंबर कैसे बदलना है आपको मोबाइल numerology आएगी तभी तो बदलोगे ना, तो उसको सीखना पड़ेगा तभी तो बदलोगे, अपने मन से थोड़ा ना रख लोगे कुछ भी। ओके माधवी, व्हाट्सएप कर दो आप सेम नंबर पर। बाकी जो लो, जो लोग ऑलरेडी एनरोल कर चुके हैं वो सेशन को लीव कर सकते हैं। जो लोग और अभी पे करना चाह रहे हैं, एनरोल करना चाह रहे हैं, वो लोग वेट करें, बाकी सभी लोग सेशन को लीव कर दीजिए। व्हाट्सएप नहीं है, आप नंबर नोट कर लो। हाँ चांदनी जी आपका आ गया स्क्रीनशॉट, थैंक यू। इस नंबर पे व्हाट्सएप है मेरे, मुकेश शर्मा जी, ये जो नंबर है ना इस पे व्हाट्सएप है। टेक्स्ट मैसेज कर दो, अगर व्हाट्सएप नहीं दिख रहा तो टेक्स्ट मैसेज कर दो।
हाँ जी चांदनी जी, ओके जानवी नाम से आ गया आपका, यस। अनीता दयाल जी आपने फीस पे कर दी है क्या? अनीता दयाल जी, बाकी जितने भी लोग बैठे हुए हो उसमें से कोई अभी एनरोल कर रहा है तो मुझे बता दीजिए, या हम सेशन को एंड करें। जल्दी से बता दीजिए जो भी लोग बैठे हो। भाई आप लोगों का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, आप सारे लोग कहाँ पे हो? कृष्णा सिंह जी, अनीता दयाल जी, मुकेश शर्मा जी का हो गया, ओके, नारायण दास जी, नीता जी, राजीव जी, राजीव सिंह जी, आप में से और किसी को एनरोल करना है? कोई क्वेश्चन है, डाउट है, पूछ लीजिए फटाफट से, वरना हम सेशन को एंड करते हैं। नीता जी व्हाट्सएप कर दो आप।
रंजनी रंजनी प्रसाद जी सेम फीस है, कंसल्टेशन के लिए भी सेम फीस है, वन टाइम। सिमरजीत जी आप व्हाट्सएप कर दीजिए जो भी कंसर्न है आपका। हाँ नीता जी व्हाट्सएप करना है, व्हाट्सएप करना है नीता जी। और चलिए जी आप लोग ये नंबर सेव कर लो जो भी लोग अभी कर रहे हैं पे। हम इस सेशन को एंड करते हैं। Thank you so much, good night, take care.